सो हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji। बज चुके हैं शाम के छह और हमारी संडे सुपर रिवीजन की सीरीज का पहला वीडियो आपकी नजरों के सामने है। मैं आने में थोड़ा सा लेट जरूर हो गया हूं, चार पांच मिनट या छह मिनट के आसपास मैं लेट हूं, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं आऊंगा नहीं। चलिए आज के सेशन को हम लोग फाइनली शुरू करते हैं। देखकर काफी अच्छा लगा कि वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा बच्चे जो है इस वीडियो को देखने के लिए उत्सुक थे। काफ़ी अच्छा लगा कि आपके अंदर जिज्ञासा है, आप कुछ सीखना चाहते हो, आप मेहनत करना चाहते हो। सारे बच्चे जल्दी जल्दी सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसको भेज दीजिएगा, अपने दोस्तों को भी दे दीजिएगा इसको। फिर हम लोग आज के इस सेशन को शुरू करेंगे। ऐसा कैसे हो सकता है? तो अब मेरी आवाज आ रही होगी आप लोगों को और सारे बच्चे सुन पा रहे होंगे। अब मेरी आवाज भी आ रही होगी आप लोगों को और सारे बच्चे सुन पा रहे होंगे मुझे, एक बार बता देना।
परफेक्ट ना? आवाज वगैरह सब क्लियर? अब तो क्लियर है बच्चों? चलिए बहुत बढ़िया। तो अभी आवाज भी क्लियर है बहुत अच्छी तरीके से और सारे बच्चे सुन भी पा रहे हैं। शुरू किया जाए आज के सेशन को। चलिए शुरू करते हैं। तो भाई हम इसको स्टार्ट करें उससे पहले हम आपको बता दें कि हम किस तरीके से इस चैप्टर को आप लोगों को पढ़ाएंगे। देखो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो इस चैप्टर को पढ़ चुके होंगे और बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो इस चैप्टर को अभी नहीं पढ़े होंगे। तो हमें दोनों बच्चों को ध्यान में रखना है, इसलिए हमने इसको ड्यूल सेशन टाइप का रखा है। अब ड्यूल सेशन क्या होता है, मतलब एक में दो दो चीजें मिलेंगी। जो भी हमारा लेक्चर होगा इसमें हम लोग दो चीजें करेंगे, कॉन्सेप्ट भी समझेंगे, बहुविकल्पी प्रश्न भी करेंगे। लेकिन सर ने आपको गोल गोल घुमाने के लिए पहले रखे हैं प्रश्न, फिर रखा है कॉन्सेप्ट, फिर है प्रश्न, फिर है कॉन्सेप्ट। मतलब हर एक कॉन्सेप्ट के लिए कुछ प्रश्न है, फिर उसके बाद उस कॉन्सेप्ट को बताया जाएगा, फिर प्रश्न है, फिर कॉन्सेप्ट को बताया जाएगा। तो ऐसे करके क्या होगा कि आपका इंटरेस्ट भी बना रहेगा और आपको नींद भी नहीं आएगी और आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल जाएंगी। शुरू किया जाए, जैसे हमने मानव नेत्र को बताना है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन, हमने दूरदृष्टि दोष निकट दृष्टि दोष बताया तो उसके क्वेश्चन, फिर कॉन्सेप्ट। तो ये उल्टा काम करेंगे, इससे जिज्ञासा बनती है आपके अंदर, आपको लगता है कि अरे मेरे को नहीं आता है, मुझे और ध्यान देने की जरूरत है। ठीक है, शुरू किया जाए। लेकिन आपके लिए सबसे पहले दो और दो बेहतरीन लाइन है कि अगर आप सफल होना चाहते हैं, अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपको अपने काम में एकाग्रता लानी होगी, और वही एकाग्रता आज मेरे को यहां पे आप लोगों के अंदर देखनी है। क्योंकि अगर आपने एकाग्रता दिखा दिया पूरे साल तो आपको कोई सफल होने से रोक नहीं सकता। कोई ऐसा इंसान नहीं है जो आपको रोक ले। अगर आपके अंदर एकाग्रता है, किसी चीज को कंसिस्ट होकर करने की ताकत है, तो आपको कोई रोक नहीं सकता। और वही ताकत आज के इस सेशन में जरूरी है। शुरू करते हैं आज के सेशन को पहले क्वेश्चन के साथ। यहां पे हमारे पास लिखा है कि मानव नेत्र एक अत्यंत मूल्यवान और सुग्राही जो है वो क्या है, हमारे पास क्या है बच्चे, ज्ञानेंद्रिय है। ये एक कैमरे की तरह कार्य करता है, अभी आओगे नहीं, या एक कैमरे की तरह कार्य करता है। हम इस अद्भुत संसार के रंग बिरंगे चीजों को इसके द्वारा ही देख पाते हैं। हम इसकी हर एक चीज को आपको बताएंगे, लेकिन पहले प्रश्न करेंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे दृढ़ पटल क्या होता है, रेटिना क्या होता है, लेंस क्या होता है, कचाप द्रव क्या होता है, सारी चीजें बताएंगे, लेकिन पहले प्रश्न करेंगे, तब आपको आगे बताएंगे सारी चीजें। इस प्रश्न का आपको उत्तर करना होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा।
अब बताना बच्चों इसका आंसर क्या है। क्वेश्चन है कि नेत्र में किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब कैसा होता है? नेत्र में जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है? काल्पनिक होता है, सीधा होता है, छोटा होता है, काल्पनिक होता है, उल्टा होता है, बड़ा होता है, वास्तविक होता है, उल्टा होता है, छोटा होता है, वास्तविक होता है, उल्टा होता है और बड़ा होता है। इस चीज को ऐसे समझते हैं। आपको पता है कि हमारी जो आंख होती है इसमें एक लेंस लगा होता है और इसे ही हम कहते हैं नेत्र लेंस, और ये नेत्र लेंस हमारा होता है उत्तल लेंस। आपने पिछले चैप्टर में पढ़ रखा है कि जो हमारा नेत्र लेंस होता है ये हमारा उत्तल लेंस होता है, और उत्तल लेंस जो है ना हमारा प्रतिबिंब किस प्रकार का बनाता है? वास्तविक बनाता है। आभासी भी बनाता है लेकिन वो इस तरफ बनाएगा, लेकिन ये तो प्रतिबिंब इस तरफ बनने वाला है, है ना। और यहाँ पे होती है हमारे पास रेटिना, जहां पे प्रतिबिंब बनता है, और जब इस तरफ बनता है तो ये हमारा प्रतिबिंब कैसा बनता है? उल्टा बनता है। और उल्टा प्रतिबिंब हमेशा कैसा होता है? वास्तविक होता है। और उसके बाद जब उस तरफ बनाएगा बच्चों प्रतिबिंब, तो आपको बता देते हैं कि जो प्रतिबिंब बनाता है वो कैसा बनाता है, बताइए जल्दी से, छोटा बनाता है। ठीक है, तो यहां पे हमारे पास जिसका सही आंसर हो जाएगा सी, वास्तविक, उल्टा और छोटा। तो फिर सर हमें सीधा क्यों दिखाई देता है? हमें इसलिए सीधा दिखाई देता है क्योंकि हमें अनुभव के आधार पे वो सीधा दिखाई देने लगता है। तो इसका सही आंसर जो मैच करेगा वो मैच करेगा आपका सी ऑप्शन मैच करेगा। सारे बच्चों ने भी सी दिया है, मैं एक बार चेक कर लेता हूं। वेरी गुड, सभी लोग सी ही आंसर दिए हैं जहां तक मुझे लगता है। ओके, सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिएगा please. Yes, very good, C answer correct होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं कि मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं? कार्निया पर, परतारिका पर, पुतली पर, रेटिना पर या दृष्टिपटल? जल्दी से आप आंसर करिए, फिर मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, सबसे पहले यहां पे हम आपको बना के दिखाते हैं आपकी आंख। ठीक है, बहुत अच्छा तो नहीं बना पाएंगे हम लोग, है ना, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको हम कुछ अच्छा ही दिखा सके। चलिए देखिए, ये हमने क्या बनाया, आंख बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक, इसका आगे का जो ये होगा हिस्सा, ये हमारा उभरा हुआ होता है। ठीक, अभी नहीं लग रहा होगा आपको, कोई बात नहीं, आंख ना लग रहा हो ये आपको। ठीक है, ये उसके बाद ये जो ऊपर की पटल होती है, इस पटल को हम लोग क्या बोलते हैं? दृढ़ पटल। ये कौन सी पटल होती है? दृढ़ पटल होती है। ये कहां से कहां तक होती है? यहां से लेकर यहां तक ये दृढ़ पटल हमारी है पूरी। ठीक, इसका आगे का जो उभरा हुआ हिस्सा है, इस हिस्से को हम कार्निया कहते हैं, और यहीं से प्रवेश करता है प्रकाश हमारी आंख के अंदर। ठीक है, कार्निया के बाद फिर इसके पीछे एक रंगीन झिल्ली का पर्दा होता है जिसे हम आइरिस कहते हैं। इसके पीछे एक रंगीन झिल्ली का पर्दा होता है जिसे हम आइरिस कहते हैं। आपने देखा होगा ना कि बहुत लोगों की आंखें जो होती हैं वो भूरी होती हैं, किसी की नीली होती हैं, किसी की हरी होती हैं। तो ऐसी लोगों की आंखें जो है ना इस आइरिस के कलर पर डिपेंड करती हैं।
इसके बाद मेरे बच्चे यहां पर आप देखोगे तो यहां पर एक लेंस लगा होता है ऐसे, ठीक है, एक लेंस लगा होता है जो कि मांसपेशियों पर टिका होता है। किस पे टिका होता है? हमारी मांसपेशियों पर टिका होता है। कैसे टिका होता है? ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरीके से हमारी मांसपेशियों पर टिका होता है, ऐसे इसको जकड़े होता है, ठीक। ये दृढ़ पटल के बाद एक और परत होती है जिसको हम कोरोइड कहते हैं। इसको हम क्या बोल देते हैं? कोरोइड कहते हैं। दूसरी वाली जो परत है उसको हम कोरोइड कहते हैं, और कोरोइड या फिर हम इसे रक्तक पटल कहते हैं। देखो मैं कॉन्सेप्ट भी बताता चल रहा हूं साथ साथ। इसके बाद एक और परत होती है इस तरीके से, ये तीसरी एक और परत होती है, इस तीसरी परत को हम लोग रेटिना कहते हैं, और इस रेटिना पर ही जो है प्रतिबिंब बनता है, रेटिना या इसे हम दृष्टिपटल कहते हैं। आ गई मेरी बात समझ में बेटा? अच्छे से क्लियर हो गई? तो मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना या दृष्टिपटल पर। और सारे बच्चों का आंसर भी यही है कि सर रेटिना पर बनता है या तो दृष्टिपटल पर बनता है। ठीक है, सभी को यहां तक हो गया ना अच्छे से क्लियर? आगे चले हम लोग। आज कुछ लाइट वाइट में चेंज हुआ है, ना जाने आपको कैसा लग रहा है, मैं बाद में देखूंगा आ, क्लास के बाद कि कुछ लाइट में आज हमने चेंज किया है। ये कुछ परिभाषाएं हैं जो हमने आप लोगों के लिए लिख रखी हैं, जरा ध्यान से देखो। दृढ़ पटल क्या होता है? नेत्र गोला का बाहर से एक दृढ़ अपारदर्शी श्वेत परत से ढका होता है जिसे हम लोग दृढ़ पटल कहते हैं। ये बाहर की एक जो परत होती है इसे ही हम लोग दृढ़ पटल कहते हैं। ये बहुत कठोर होती है। इसके बाद क्या है? कोरोइड क्या होती है? कोरोइड क्या होती है? ये काले रंग की होती है, काले रंग की। अच्छा, काले रंग की क्यों होती है? क्योंकि देखो जरा समझो ध्यान से। अब मान लीजिए प्रकाश इसके अंदर चला गया, तो अब प्रकाश अंदर जाएगा ना, तो कहते हैं कि जैसे बहुत ज्यादा जब प्रकाश आपको आंखों में जब चला जाता है तो कहते हैं यार चौंधा गए हम तो, ऐसे बोला नहीं जाता है, मतलब यार चौंधा गए। चौंधा गए मतलब क्या हुआ कि इतना ज्यादा प्रकाश हमारी आंखों के अंदर चला गया कि हमारी आंखें झिलमिला गई, जिसको हम दूसरी भाषा में कह देते हैं, बहुत लोग इस भाषा में का प्रयोग करते हैं, यार चौंधा गए हम तो एकदम। मतलब क्या हुआ कि हमारी आंखें झिलमिला गई, ठीक। तो वो झिलमिला क्यों गई? क्योंकि प्रकाश जब बहुत ज्यादा अंदर चला गया ना तो ये रक्तक पटल उसको अवशोषित नहीं कर पाया। और इसका काम क्या है? प्रकाश ज्यादा आंख में जाएगा तो उसको अवशोषित कर लेगा। मान लीजिए हमारी आंखों के सामने इतनी लाइट है, अंदर जाएगा लाइट तो अंदर उसको फड़फड़ा नहीं जाएगी लाइट, मतलब बहुत ज्यादा है तो इधर उधर नहीं भागेगी क्या, ठीक है। तो वो सारा अवशोषित कर लेगा कोरोइड, यानी ये रक्तक पटल। अच्छा, अब उसके बाद फिर हमारी अगली क्या है? रेटिना। रेटिना क्या होता है? ये हमारे झिल्ली का सबसे एक अंदर का हिस्सा होता है और ये पारदर्शी होता है, ठीक, क्योंकि अगर पारदर्शी नहीं होगा तो रेटिना के बाद कोरोइड में कैसे जाएगा प्रकाश। और ये प्रकाश सिराओं की एक फिल्म होती है। प्रकाश सिराएं क्या होती हैं? बहुत सारी पेशियां होती हैं जो उनकी एक पिक्चर होती है, फिल्म समझो ऐसे, परत।
ठीक है। और ये सिराएं वस्तुओं के प्रतिबिंब के रूप का, आकार का ज्ञान जो होती है वो मस्तिष्क को कराती है। जैसे मान लो ये हमारी यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे gyanoday ke guru ji. अब ये gyanoday ke guru ji लिखा है, आपको दिखाई दे रहा है कि gyanoday ke guru ji, आपकी आंख जो है ना इसको रीड कर रही है और दिमाग को पहुंचा रही है कि भाई वो देखो gyanoday ke guru ji पढ़ा रहे हैं चश्मा लगा के, इनकी बढ़िया बढ़िया सी दाढ़ी और बढ़िया सी घड़ी और उसके बाद पहने हैं कपड़ा, समझ गए ना। तो ये कौन बता रहा है? ये हमारी प्रकाश सिराएं बता रही हैं। किसको बता रही हैं? मस्तिष्क को बता रही हैं, राइट। यहां तक तो समझ गए ना बच्चे। यार देखो जैसे ही हम कोई कॉन्सेप्ट शुरू करते हैं बच्चों की संख्या घटती है तो मेरे अंदर से गुस्सा आता है, ठीक है। चलो अब कार्निया क्या होता है? आगे का उग, जो उभरा हुआ हिस्सा होता है वहां जहां से प्रकाश अंदर जाता है उसे हम कार्निया कहते हैं। आइरिस क्या होता है? कार्निया के पीछे एक पर्दा होता है झिल्ली का, देखो ऐसे, ये झिल्ली का एक पर्दा होता है ऐसे, इसी के ऊपर एक ऐसे लेयर होती है, इसको हम कार्निया, आगे का उभरा हुआ हिस्सा कार्निया और इस पर्दे को हम आइरिस कहते हैं। ऐसे नहीं समझ में आएगा, ऐसे देखो हमारी आंख दिखाई दे रही है आपको, ये जो सफेद कलर का आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है? कार्निया है हमारी, ठीक है। आ रही है मेरी बात समझे? ये जो उभरा उभरा हिस्सा पूरा सब दिखाई दे रहा है ये कार्निया है। इसके बाद जो काला काला हिस्सा दिखाई दे रहा है ये आइरिस है। उसके काले हिस्से के बीच में भी एक काला हिस्सा और देखना शीशे में तो डॉब जैसा दिखाई देगा, उसको हम कहते हैं पुतली। वहीं से प्रकाश सुर से अंदर चला जाता है। तो ये बच्चे क्या है हमारे पास? पुतली है। जरा ध्यान से देखो, ठीक। तो ये क्या होता है? पर्दे के बीच में एक छोटा सा छेद होता है जिसे हम पुतली या नेत्र तारा कहते हैं। यहीं से जाता है प्रकाश अंदर। इस पुतली की एक विशेषता होती है, जब अंधेरे कमरे में जाओगे तो फैल जाएगी, ये क्वेश्चन पेपर में आता है। अंधेरे कमरे में जाते हो तो फैल जाती है, और जब ज्यादा उजाले में जाते हो, अरे यार बड़ा धूप है, ऐसे करके नहीं जाते छत पे अटरिया पे, बचा लो मेरे को कोई। ये कैसे करते हो जब धूप बहुत ज्यादा होती है कि आंखों में ज्यादा ना जाए, नहीं तो आंखें खुलेंगी नहीं। इसका मतलब प्रकाश में आंखें बंद होती हैं, और जब अंधेरे कमरे में जाते हो तो आंखें फाड़ फाड़ के देखते हो फलानी सामान कहाँ रखी है, समझ गए ना। तो ये इस पुतली की एक विशेषता होती है कि जब ये अंधेरे कमरे में जाती है तो जम से ऐसे फैल जाती है, और जब ये उजाले में ज्यादा जाती है तो बिल्कुल छज्जा लगा लेती है आंख में ऐसे, अरे यार वो बहुत ज्यादा धूप आ रही है मेरे को बचाओ प्लीज। ये चीज होती है इसके अंदर, समझ गए। ये पुतली की विशेषता होती है। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को एक परसेंट भी कोई टेंशन होगा, आप आंसर दे रहे होंगे। अब आते हैं नेत्र लेंस पर, ठीक। मैं इनकी जरा परिभाषाएं आपको बताता चलता हूं। ये देखो, अब ये है हमारा क्या, ये जो है ना ये नेत्र लेंस होता है। नेत्र लेंस क्या होता है? ये नेत्र लेंस जो होता है ये इसकी प्रकृति कैसी होती है, ये हमारा अभिसारी होता है। अभिसारी का अर्थ क्या होता है? अभिसारी को हम उत्तल कहते हैं।
है ना, जो ऊपर से पतला, बीच में मोटा, नीचे से पतला होता है, इसको हम अभिसारी लेंस कहते हैं। ये प्रकाश, ये जो ऐसा नहीं है कि कांच का बना हुआ है, कांच का नहीं बना हुआ है, ये मत सोचना कि ये कांच का बना हुआ है सर, ये एक ऐसे पदार्थ का बना हुआ है जो पारदर्शी है, लेकिन वो हमारी मांसपेशियां ही हैं, समझ गए। तो इसलिए ये किसका बना होता है, हमने अभी बता दिया आप लोगों को। अब जरा ध्यान से देखो, ये क्या होता है, आइरिस के पीछे होता है, आपको आगे से नहीं दिखाई देगा कि कौन सा लेंस लगा है, आइरिस के पीछे होता है। और उसके बाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है जो कि इसमें लिखी है कि लेंस अपने स्थान पर मांसपेशियों के बीच में टिका होता है और फोकस दूरी को बदलने की ये क्षमता रखता है। बाकी तुमको लिखने की और पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये सब तुम्हारे काम का नहीं आएगा, ठीक है, ये सब तुम्हारे काम का नहीं आएगा, ये सब तुम्हारे काम का नहीं आएगा, ठीक है। ये हटा देंगे हम लोग बाद में, हमने नोट्स में लिखा था, अभी हटाया नहीं था हमने। तो ये मांसपेशियों के बीच में टिका होता है, फोकस दूरी को स्वयं बदल लेता है। यार ये फोकस दूरी को स्वयं क्यों बदल लेता है, आखिर ये क्या बात है, ये फोकस दूरी को क्यों बदलता है? अब देखो जरा ध्यान से ऐसे समझना। मान लो स्कूल गए हो, आपको मास्टर ने बोला कि ए बच्चा तुम बीच वाली सीट पे बैठेगा। अब अब मास्टर ने बोला बीच वाली सीट पे बैठेगा, अब मास्टर सामने से पढ़ा रहे हैं, मास्टर ने कहा ए, दूसरे को डांटने लगे ना मास्टर, आपकी नजर उस दूसरे बालक पे गई है, फलनवा डांटा जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी नेत्र के जो लेंस है ना, लेंस, नेत्र का जो लेंस है ना, उसने फलाने के ऊपर तुरंत नजर मारी, फोकस दूरी तुरंत बदली। अब मास्टर उसको डांटा, ए तुम याद करके क्यों नहीं आई, इसका मतलब अभी उसको डांटा, अब तुम्हारी नजर उस पे गई, अच्छा वो डांटी जा रही है। तो इसने क्या किया, इसकी भी फोकस दूरी बदल ली और इसकी भी फोकस दूरी बदल ली, और कितनी जल्दी बदली कि आपको पता तक नहीं चला। कभी आपने नोटिस किया है, जा रहे हो सामने, अचानक से आप ऐसा लगता है कि दो दो लोगों को आप देख रहे हो, सामने से कोई आ रहा है, अचानक से आपने ऐसे हल्का सा उठाया और जरा सा केवल ऐसे किया और नजर बदल गई, आपको लगा फलाने देख रहे हो लेकिन आप फलानी को देख रहे हो। ये फर्क होता है हमारी आंखों में, ठीक है। ये क्या है, फोकस दूरी को स्वतः बदलने की क्षमता, और इस क्षमता को हम समंजन क्षमता कहते हैं। आगे पढ़ेंगे बालक। अब अगर जरा ध्यान से आप देखोगे तो दो छोटी छोटी बातें और बची हैं, ये बता देते हैं। यहां पर एक द्रव भरा होता है, यहां पर, यहां पर, और इस द्रव को हम जलीय द्रव कहते हैं। सारी बातें जान लो। और ये जो जलीय द्रव होता है ना, ये थोड़ा पतला होता है, ठीक, मतलब इसी से समझ लो तुम्हारा आंसू वगैरह बनता है। यहां पे जो होता है, यहां पे भी एक द्रव भरा होता है, इसको हम कचाभ द्रव कहते हैं, और ये थोड़ा सा बच्चे ना मोटा होता है, इसकी तुलना में ये थोड़ा सा मतलब गाढ़ा होता है, मोटे का मतलब यार गाढ़ा होता है, ठीक है, ये थोड़ा गाढ़ा होता है। दो चीजें आपको याद हो गई। अब उसके बाद कुछ और पॉइंट्स हैं, इनके बारे में हम थोड़ा बात करेंगे, बाकी स्क्रीनशॉट लेने का हम पूरा आपको मौका देंगे, ले लेना झमाझम।
देखो बच्चे, दो छोटे छोटे पॉइंट। ये जो आपका लेंस है ना, इसके ठीक सीधे इधर, यानी कि इस रेटिना के बीचों बीच में एक बिंदु होता है और इस बिंदु का नाम होता है बच्चे पीत बिंदु। जब कोई भी प्रतिबिंब पीत बिंदु पर बनता है ना, तो व्यक्ति को सबसे सुंदर दिखाई देता है, मतलब सबसे अच्छा दिखाई देता है। लेकिन जब कोई भी प्रतिबिंब हमारा अंध बिंदु पर बनता है, यहां पर ये अंध बिंदु बनता है, यहां पर अंध बिंदु कहां होता है? जहां पे मांसपेशियां जो है इसको छेद कर मस्तिष्क में जाती हैं, यहीं से मांसपेशियां मस्तिष्क में जाती हैं, यहां अंध बिंदु होता है। और जब यहां बनता है तो व्यक्ति को अंधा हो जाता है। ठीक है, आ गई मेरी बात समझ में? सभी को क्लियर है? क्लियर ना बच्चे? एक बार मुझे जल्दी से बता दो, मजा आ रहा है सभी को? मुझे नहीं लगता कि यार तुम लोगों को अभी भी कोई डाउट होगा। हमने नेत्र पूरा पढ़ा दिया। सबसे पहले क्या पढ़ाया हमने, जरा ध्यान से देखो। सबसे पहले हमने बताया कि बाहरी परत एक दृढ़ पटल कहलाती है, आगे का उभरा हुआ हिस्सा कार्निया कहलाता है, कार्निया के पीछे एक झिल्ली होती है रंगीन रंगीन रंगीन, याद रखना, जिसको हम आयरिस कहते हैं। आयरिस के ठीक पीछे नेत्र लेंस होता है जो कि हमारे मांसपेशियों के बीच में टिका होता है। इसमें अपनी फोकस दूरी को बदलने की स्वतः क्षमता होती है, जिसको हम समंजन क्षमता कहते हैं। फिर उसके बाद हमने बताया कि दृढ़ पटल के फिर अंदर एक काली जो है रंग की परत होती है जिसको हम रक्तक पटल या कोरोइड कहते हैं। फिर उसके बाद ये प्रकाश को अवशोषित कर लेती है। फिर हमने आपको बताया कि अगली परत होती है जिसको हम लोग बोलते हैं रेटिना। ऐसे एकदम रट्टा मार के जाना। उसके बाद रेटिना, रेटिना क्या होती है? ये एक ऐसी परत होती है जो पारदर्शी होती है, लेकिन इसी पर प्रतिबिंब बनता है और ये प्रकाश सिराओं से बनी होती है। ठीक है, आ रही मेरी बात समझ? ये यहाँ प्रतिबिंब बनता है और वो ये प्रकाश सिराएं मस्तिष्क तक जाती हैं और रंग रूप का ज्ञान कराती है। ये बातें हमने बताई। फिर हमने बताया कि लेंस और कार्निया के बीच में एक द्रव भरा होता है जिसको हम जलीय द्रव कहते हैं। ये थोड़ा तन होता है, पतला। और नेत्र लेंस और रेटिना के बीच में एक द्रव भरा होता है आंख में जिसको हम कचाप द्रव कहते हैं। ये थोड़ा गाढ़ा होता है। फिर उसके बाद रेटिना के बीचों बीच में एक बिंदु होता है जिसको हम पीत बिंदु कहते हैं। यहां पर प्रतिबिंब बनता है तो सबसे ज्यादा स्पष्ट दिखाई देता है। अंध बिंदु, जहां से मांसपेशियां छेद कर मस्तिष्क तक जाती हैं वहां पे अंध बिंदु होता है और अंध बिंदु पर जब प्रतिबिंब बनता है तो आदमी अंधा हो जाता है। इतनी बातें हमने आपको बताई। अब बताओ भाई, हमें कोई कमी है? नहीं। अब ये सारी चीजें चाहो तो यार स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सारी चीजें लिखी हैं जो मैंने मुंह से बोली हैं। आगे चलते हैं, अब देखते हैं आप, आपके अंदर अब कितनी दम है। इस क्वेश्चन का आंसर करके दिखाओ। तुम लोग वीडियो को शेयर नहीं किए, मजा नहीं आ रहा है। चलो भाई जल्दी से इसका आंसर करो। इसका आंसर क्या होगा? शुरुआत में आवाज में थोड़ा कमी रह गई थी, मेरे से गलती हो गई थी, तो ये कमी रह गई छोटी सी मेरे से, जिसकी वजह से बच्चों की संख्या थोड़ा गड़बड़ाई, बट कोई बात नहीं। अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट वस्तु को साफ साफ देख सकने के आंख के गुण को क्या कहते हैं? अभी अभी हमने बताया था कि सामने फलाने जा रहे हैं, बगल से फलाने जा रही, तुम दोनों को देख सकते हो।
आ, जल्दी से नजर बदली, इधर से भी नजर बदली, फलाने भी दिखाई दे गए, फलाने भी दिखाई दे गई, फोकस दूरी बदल गई। इस क्षमता को क्या कहते हैं? इस क्षमता को कहते हैं हम लोग कौन सी क्षमता? आए समंजन क्षमता कहते हैं, अकोमोडेशन पावर कहते हैं इसको अंग्रेजी भाषा में। ठीक है, आगे मेरी बात समझ, इसको हम लोग अकोमोडेशन पावर कहते हैं। एक छोटा सा सवाल और है आप लोगों से, ये अभी एक सितंबर का महीना चल रहा है, कितने लोग ऐसा चाहते हैं कि gyanoday ke guru ji यूट्यूब चैनल पर या फिर एक नए यूट्यूब चैनल पर, gyanoday ke guru ji यूट्यूब चैनल पर या एक नए यूट्यूब चैनल पर हमारा इंग्लिश मीडियम का भी लेक्चर स्टार्ट हो? कितने लोग ऐसा चाहते हैं कि हम इंग्लिश मीडियम भी सर स्टार्ट कर दें और जिससे हमें क्लास टेंथ में इंग्लिश मीडियम भी पढ़ने को मिले, यही सारी चीज़ें हम केवल ट्रांसलेट करके इंग्लिश में पढ़ाएंगे। कोई ऐसा है तो चाहते हैं बताना। अच्छा, मन में एक सवाल आता होगा ना कि ये समंजन क्षमता जो होती है ये कोई लगाने वाला इंसान होता होगा? जैसे हम लोग पावर है ना, तो ये पावर लगाने वाला कौन है? हाँ, ये समंजन क्षमता लगाने वाली कुछ मांसपेशियां होती हैं और वो बड़ी स्पेशल होती हैं। इन मांसपेशियों को एनसीईआरटी भाषा में किताब में लिखा गया है बच्चे पचमाभी। क्या लिखा गया है? पचमाभी। पचमाभी क्या होता है? ये हमारी एक मांसपेशियों का नाम होता है, ये पचमाभी मांसपेशियों का नाम होता है। और पचमाभी ये शुद्ध हिंदी नाम है, अंग्रेजी भाषा में इसका नाम है सिलियरी। सिलियरी, ठीक है, आ रही मेरी बात समझ में? तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं, सिलियरी और पचमाभी। आज से तीन साल पहले, दो, आ, तीन से चार साल पहले ये सिलियरी किताब में लिखा होता था, पचमाभी कहीं नहीं था। लेकिन एनसीईआरटी ने कह दिया भैया इसको आज के बाद पचमाभी कहा जाएगा, तो पचमाभी कहा जाता है। ये इन पेशियों के द्वारा लगाया जाता है। चलिए भाई अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है बालको? अरे दब जाओ। क्या है? एक स्वस्थ मानव नेत्र के लिए निकट और दूर बिंदु कौन से होते हैं? इसमें से निकट बिंदु पूछा गया है और दूर बिंदु पूछा गया है, देखते कौन बता पाएगा। Please please share the session and also like the session, क्योंकि मुझे आपकी जरूरत है आप और आपको मेरी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया सोनी और बहुत बढ़िया सोनू, जय वर्मा, आकांक्षा, बहुत बढ़िया। अच्छा लग रहा है आप लोगों को ऐसे देखकर। अगला क्वेश्चन है कि एक स्वस्थ मनुष्य के लिए निकट बिंदु और दूर बिंदु क्या होते हैं? फिर मैं इनकी डेफिनेशन के साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा ये सारी चीजें। बच्चे हिल के नहीं जाना एक मिनट भी।
जल्दी से। मैं एक बार अपने फोन में देख लेता हूं, मैं एक बार अपने फोन में देख लेता हूं बच्चे कि मेरी क्लास कैसे चल रही है। चलो भाई, हाँ, तो एक स्वस्थ मनुष्य, बच्चों याद रखना, अगर आपसे निकट बिंदु पूछा जाता है तो 25 सेंटीमीटर और दूर बिंदु पूछा जाता है तो अनंत, ठीक है, जहां निकट बिंदु और ये दूर बिंदु। अब जरा ध्यान से सुनो बच्चे, निकट बिंदु की परिभाषा पेपर में आ गई तो तुम्हारी नन याद आ जाएगी फिर उसमें। बहुत प्यार के साथ मेरी ध्यान से अच्छी से बात सुन लेना बच्चे, मैं ऐसे वर्ड्स इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि आपका अटेंशन बना रहे, आप थोड़ा जागते रहो। बच्चे जरा ये जो 25 सेंटीमीटर आपको दिखाई दे रहा है, ये एक ऐसी दूरी है जो बिना समंजन क्षमता लगाए एक स्वस्थ मनुष्य देख सकता है। बाकी अगर आपका मन करे ना तो आप 25 से कम में भी इसको देख सकते हो, आप 25 से ज्यादा भी देख सकते हो, लेकिन 25 से कम में आपकी आंखों पे जोर पड़ेगा, आपकी आंखों पे जोर ना पड़े, 25 सेंटीमीटर पे स्पष्ट दिखाई दे, ये होता है हमारा, ठीक है, समझ गए। चलो अब उसके बाद हमारे पास क्या है, तो इसका सही आंसर होगा, अगर निकट पूछा जाता है तो 25, दूर पूछा जाता है तो अनंत। आगे बात समझ में। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन का आंसर करना, विभिन्न विभिन्न दूरियों पर रखी विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकसित करने के लिए या फोकस करने के लिए आंख के लेंस के फोकस दूरी परिवर्तित होती है। किसके द्वारा परिवर्तित होती है? इनमें से कोई नहीं, आइरिस के द्वारा, पुतली के द्वारा और या फिर सिलियरी पेशियों के द्वारा। कौन है ऐसा जो फोकस दूरी को बदलता है? Please share the session and also like the session my dear. क्या होगा इसका आंसर, सही सही बताना एक बार जल्दी से। चलो, विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब को फोकसित करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी परिवर्तित होती है। किसके द्वारा परिवर्तित होती है? सिलियरी पेशियों के द्वारा होती है, जिन्हें हम पचमाभी पेशियां भी कहते हैं। अभी अभी हमने बताया, पुतली के द्वारा तो नहीं करते, पुतली तो खाली प्रकाश को अंदर ले जाती है बस। पुतली का इतना ही काम होता है हमारी आंख में कि प्रकाश को अंदर ले जाना, उसको रास्ता देना। अगर प्रकाश ज्यादा है तो भैया वो सिकुड़ जाएगी, प्रकाश कम है तो फैल जाएगी। समझ गए? हाँ, ये प्रकाश को जाने से रोकती है। आगे चले बालको, अब ये कुछ परिभाषाएं थी, जैसे समंजन क्षमता की परिभाषा क्या बताई? अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन क्षमता कहलाती है। यह सिलियरी मांसपेशियों द्वारा लगाई जाती है। निकट बिंदु क्या होता है? बिना समंजन क्षमता लगाए या बिना वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना किसी तनाव यानी बिना किसी समंजन क्षमता लगाए आराम से देखी जा सके, उसको निकट बिंदु कहते हैं। फिर उसके बाद दूर बिंदु क्या होता है? वह न्यूनतम दूरी, वह न्यूनतम दूरी जिस जिस तक कोई बिंदुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, मतलब वो न्यूनतम नहीं है, सॉरी दूरतम, अधिकतम मतलब दूरी, ठीक। तो इसको हम लोग बोलते हैं अनंत। ये दूरी हमारी अनंत होती है। दूर बिंदु क्या है? अनंत। आप अनंत तक देख सकते हो।
आपके अंदर इतनी पावर है, अगर इतनी पावर नहीं होती तो यार आप एक बार दिमाग लगाओ जरा कि आप कैसे आकाश को देख लेते कि वो तारा टिमटिमा रहा है, इसलिए आप अनंत तक देख सकते हो। लेकिन अब क्या करें, फलाने सामने घर ही बनवा लिए कि हम दूर तक देख ही नहीं पाते हैं, समझ गया ना तुम? और सामने ऊपर आसमान खुला है, हम आसमान को देख लेते हैं, क्लियर। लेकिन इतना पावरफुल नहीं है कि सामने चंद्रयान तीन जो है जा रहा है, लैंड कर रहा है, फलाने टीवी के बजाय अपनी आंखों से देख ले, ऐसा नहीं हो सकता। ठीक है, समझ गए बालक? चलो अगले क्वेश्चन का आंसर करो जल्दी जल्दी, जल्दी जल्दी से बताते रहिए बच्चे। बाकी चैप्टर्स मैं पढ़ा चुका हूं, आप सभी लोग शेयर करते रहो वीडियो को। सर इलेवेंथ का कब पढ़ाते हो? इलेवेंथ का सिर्फ और सिर्फ मैं मैथ पढ़ाता हूं बस। जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में क्या होता है? दूरदृष्टि दोष होता है, निकट दृष्टि दोष होता है, जरा दृष्टि दोष होता है, आबिंदुकता होता है, क्या होता है? जल्दी से बताइए क्या होता है? जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में क्या होता है, कौन सा दोष होता है? देखो मैं आपको ट्रिक बताता हूं, अभी सारी चीजें बताऊंगा आपको, मजा आ जाएगा आपको देख के। जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में क्या होता है? दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष या आबिंदुकता। चलिए देखिए जरा ध्यान से सुनते जाइएगा। एक होता है दूरदृष्टि दोष, है ना, एक होता है निकट दृष्टि दोष और एक होता है जरा दृष्टि दोष। अब पहले जरा ध्यान से देखो, ठीक है बच्चे, जरा ध्यान से देखो तभी जरा समझ में आएगा। देखो जरा बच्चे, दूरदृष्टि दोष में क्या होता है? दूर का दिखाई देता है, पास का नहीं दिखाई देता, ठीक। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? निकट का दिखाई देता है, दूर का नहीं दिखाई देता। जो दिखाई देता है वही दोष होता है, यानी दूर का नहीं दिखा, निकट का दिखाई देता है लेकिन दूर का नहीं दिखाई देता, इसका मतलब निकट दृष्टि दोष है क्योंकि इसको निकट का दिखता है, दूर का नहीं दिखता। अब सुनो, आयु में वृद्धि हो गई, बुढ़ापा आ चुका है, ठीक है। अब क्या हो गया कि हमारे आंख की मांसपेशियां कमजोर हो गई हैं, सिलियरी मांसपेशियां। अब फलाने बुढ़ऊ नहीं देख पाएंगे, अरे मान लो ये बुढ़वा हो जाएगा बड़ा होके, तो ये क्या हो जाएगा कि अब ये नहीं देख पाएंगे कि भैया सामने से अंकल जी गुजर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये आयु में वृद्धि हो गई, मास्टर साहब की सिलियरी पेशियां कमजोर हो गई, मास्टर साहब खटिया पे पड़े हैं, मास्टर साहब किसी को नहीं देख पा रहे, इनको एक दोष हो गया जिसका नाम है जरा दृष्टि दोष। तो ऐसे दोष में क्या होता है कि हो सकता है मास्टर साहब को निकट का ना दिखाई दे, हो सकता है मास्टर साहब को दूर का ना दिखाई दे, यानी ना निकट का दिखाई दे रहा है शुद्ध, ना दूर का दिखाई दे रहा है शुद्ध। मास्टर साहब को जरा दृष्टि दोष हुआ है, मास्टर साहब अंधा नहीं हुआ है। ध्यान से सुन लेना, जरा दृष्टि दोष में और अंधे में फर्क होता है। दूर दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर में दूर का दिखाई देता है, पास का नहीं दिखाई देता, निकट में दूर निकट का दिखाई देता, दूर का नहीं दिखाई देता। लेकिन जरा में क्या होता है कि ना तो निकट का ना तो दूर का स्पष्ट दिखाई नहीं देता। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं दिखाई देता, स्पष्ट नहीं दिखाई देता। ऐसे दोष को हम लोग क्या बोलते हैं कि निकट दृष्टि दोष और आ, निकट और दूर दोनों ना दिखाई दे, जरा दृष्टि दोष, आयु में वृद्धि हो जाती है तब।
क्लियर है बालक? इसका नाम जरा देखेंगे तो छोटा है, यानी इसके लिए हम उत्तल नाम लिखेंगे जो कि छोटा होता है। नाम उत्तल छोटा होता है, अवतल नाम बड़ा होता है। इसकी आंखों में अवतल लेंस का चश्मा पहना दो, ये निकट दृष्टि दोष दूर हो जाएगा। इसकी आंखों में उत्तल लेंस का चश्मा पहना दो, दूर दृष्टि दोष दूर हो जाएगा। समझते जाओ बालक, नहीं बड़ी दिक्कत हो जाएगी। अब मान लीजिए गांधी जी आ गए और गांधी जी क्या हो चुके हैं, इनको हो चुका है अब क्या, जरा दृष्टि दोष। गांधी जी ने एक चश्मा लगवाया, ठीक है, गांधी जी ने चश्मा लगवाया। गांधी जी ने कहा मेरे को बच्चा जरा दृष्टि दोष हो गया, अब मैं क्या करूं। मैंने गांधी जी को सलाह दी कि गांधी जी एक काम करिएगा ना कि आप जो है इस तरीके से आंखों में लेंस लगवा लीजिए, ऐसे चश्मा बनवा लीजिए और इसमें नीचे आप उत्तल लेंस लगा लीजिए, क्योंकि उत्तल लेंस किसका काम करता है, पास की वस्तुओं को देखने का, क्योंकि देखो पास का नहीं दिखाई दे रहा था, उत्तल लगा लिए। और निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट का नहीं दिखा दे, इनको सॉरी दूर का नहीं दिखाई दे रहा था, इसलिए फलाने दूर का देखने के लिए ऊपर लगाएंगे, क्योंकि दूर का देखने के लिए नजरें ऊपर करनी पड़ती हैं, पास का देखने के लिए नजरें नीचे करनी पड़ती हैं, इसलिए पास का नहीं दिखाई देता तो उत्तल होता है, इसलिए फलाने नीचे उत्तल लगाएं। याद रखो ऐसे तरीका। और ये ऊपर क्या लगा लिए, अवतल लगा लिए। ये हो गया ट्रिक कि मैंने गांधी जी को बोला आपकी आंखों में हो चुका जरा दस दोष, आप चश्मे में एक काम करो दुई फोक्सी वाला लगा लो, ऊपर लगा लो अवतल, नीचे लगा उत्तल, खत्म। समझ गए? मजा आ गई कि नहीं बताओ? यहां तक समझ में आ गया बच्चों को? एक बार जल्दी जल्दी बता दो यार, शेयर भी करते रहो तभी तो मजा आएगा। आपकी संख्या देख के मेरा दिल में थोड़ा हलचल मच रही है, ठीक है। तो ये बच्चा समझ में आ गया कि दूरदृष्टि दोष क्या होता है, निकट दृष्टि दोष क्या होता है, ये जरा दृष्टि दोष। और भी जानना चाहते हो, और भी चीजें जानना चाहते हो, चलो मैं दिखाता हूं। ये तो एक बात बता दी, दूसरी बात बता दी, तीसरी बात बता दी। अब सुनो बच्चे, इसका कारण क्या होता है, क्यों हमारे हमें दूरदृष्टि दोष होता है। समंजन क्षमता कम हो जाएगी, दूरदृष्टि दोष हो जाएगा। समंजन क्षमता कम हो जाएगी, निकट हो जाएगा। समंजन क्षमता कम हो जाएगी, जरा हो जाएगा। समंजन क्षमता कभी बढ़ती नहीं है, हमेशा घटती है। आयु में वृद्धि होगी, समंजन क्षमता घटेगी। समझ रहे हो बच्चे? तो दूरदृष्टि दोष को क्यों हो जाता है? इसमें जो आंख का गोलक होता है, जो आंख का जो गोलक होता है, वो गोलक छोटा हो जाता है, याद करने का तरीका। और इसमें जो आंख का गोलक होता है वो गोलक बड़ा हो जाता है। देखो मैं याद करने का तरीका बता रहा हूं। निकट का नाम बड़ा, इसमें लेंस बड़ा, लेंस मतलब यार अवतल नाम बड़ा है ना, अवतल बड़ा, ये भी बड़ा, सब बड़ा ही बड़ा, सब छोटा ही छोटा। अरे कितनी मस्त मस्त ट्रिक लोगे यार, आज के बाद कबो ना भूलोगे। इसमें क्या होता है, इसमें ये क्यों होता है जरा दस दोष? बुढ़ो बुढ़ा गए, इसका मतलब क्या हो गया, मांसपेशियां कमजोर हो गई। मांसपेशियां क्या हो गई हैं, कमजोर हो गई।
हाँ, मांसपेशियां कमजोर हो जाएंगे, बुढ़वा को दिखाई नहीं देगा और बुढ़िया को भी दिखाई नहीं देगा। यार हम अपनी बात कर रहे हैं, किसी अलग को, किसी इंसान को नहीं बोल रहे, मास्टर बूढ़ा हुआ है, ठीक है। विश्वास नहीं है तो मेरी दाढ़ी देख सकते हो। क्लियर बच्चे, समझ गए? अब बच्चे पूछते हैं कि यार सर जी ये आंख का गोलक क्या होता है? अरे ये देखो फलाने गोलक बना हुआ है। ये गोलक छोटा भी हो जाता है, किसी किसी की आंखें देखो छोटी हो जाती, किसी किसी तरीके अंडे की तरह बड़ी हो जाती हैं, समझ रहे? तो ये गोलक छोटा बड़ा हो सकता है। क्यों होता है? इन्फेक्शन होता है तब होता है। तो अभी क्वेश्चन था कि जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता, फलाने दूर का नहीं देख पा रहे, लेकिन फलाने पास का तो देख ले रहे हैं ना, तो इसका मतलब फलाने को निकट दृष्टि दोष है, क्योंकि फलाने दूर को नहीं देख पा रहे तो इनको निकट दृष्टि दोष है। सही आंसर क्या हो गया? बी वाला मैच कर गया। देखते किसने आंसर करेक्ट दिया है। ईसा ने आंसर करेक्ट दिया है, सोनू राजभार ने आंसर दिया है। बच्चे अभी तारे क्यों नहीं टिमटिमाते? परेशान ना हो, ये पढ़ लो, नहीं आंखें टिमटिमा जाएंगे my dear, ठीक है। थोड़ा शांत हो जाओ, सारा चैप्टर पढ़ाएंगे पूरा, कोई बच्चा हिल के नहीं जाना चाहिए। और एक चीज बच्चे मैं आपको बहुत साफ साफ बता देता हूं, जैसे आप अभी टेंथ क्लास में हो ना, कभी मैं भी ऐसे ही टेंथ क्लास में था, लेकिन मेरे समय में ना यूट्यूब था, ना मेरे समय में GYANODAY ke guru ji थे। मेरे समय में कौन था? वही वाला माहौल, जो माहौल सबको मिलता था वही हमको मिलता था। तो मैं किसी को दोष नहीं दे सकता क्योंकि उस समय ये चीजें थी ही नहीं। लेकिन आपका वक्त डिजिटल है, आपको ऑनलाइन पढ़ने का मौका मिल रहा है, आपको रात में लेट कर पढ़ने का मौका मिल रहा है। आप अगर पढ़ना चाहो ना तो आपको सब कुछ मिल रहा है। आप अगर जिज्ञासु हो तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आपके पास पैसा नहीं है तो आपको फ्री को पढ़ने को मिल रहा है। आप केवल पढ़ने की ताकत रखो, अरे पढ़ो तो ना, सब कुछ मिल रहा है। बच्चों यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो चुका है जिसमें हर बच्चा पढ़ सकता है अगर वो चाहे तो। हर एक चीज है, ना जाने कितने GYANODAY ke guru ji आपको मिलेंगे, ना जाने कितने अच्छे अच्छे टीचर मिलेंगे। हर एक इंसान यहाँ बहुत डेडिकेट होके पढ़ाता है, क्योंकि जिसने यूट्यूब पे पढ़ा लिया ना, समझो भाई वो हंड्रेड परसेंट डेडिकेटेड ही होगा। डेडिकेटेड जो नहीं है ना वो यूट्यूब पे कभी नहीं पढ़ा सकता, ये चीज आप ध्यान रखना। इस यहाँ पे यूट्यूब पे पढ़ाने वाला जो भी मास्टर होगा ना वो डेडिकेटेड मिलेगा आपको। डेडिकेटेड का अर्थ होता है कि आपको यहाँ पर आपको तन मन धन हर चीज लगाने वाला टीचर आपको यूट्यूब पे मिलता है। और जो कि तन मन धन सब कुछ लगा के तब यूट्यूब पे पढ़ाना स्टार्ट करता है ना, समझ लो फिर भैया वो आपके लिए बच्चों रामबाण है, आपको टॉपर करा के ही छोड़ेगा, आपको टॉप बना के ही छोड़ेगा एकदम। आपको पढ़ने की जरूरत है बस, सब कुछ अवेलेबल है आपके टाइम पे। आपके अंदर क्षमता नहीं है, अगर क्षमता नहीं है तो फिर आप नहीं कर सकते हो, अगर आपके अंदर क्षमता है तो आप कर सकते हो।
क्योंकि कहते हैं कि अगर आपके अंदर कुछ कर गुजरने की क्षमता है तो आप जीवन में कुछ भी कर सकते हो। फिर संसाधन मायने नहीं रखते, फिर मायने रखता है आपका डेडिकेशन, फिर मायने रखता है आपकी निष्ठा, फिर मायने रखता है आपके कार्य के प्रति आपकी ईमानदारी। ये चीज़ें मायने रखती हैं। ये डेडिकेशन आपके अंदर होना चाहिए, ये प्यार आपके अंदर होना चाहिए, कुछ करने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए, कुछ कर गुजरने की पावर होनी चाहिए। और जिस दिन ये डेवलप हो गई ना, कोई रोक नहीं सकता आपको। आप अभी इस क्लास में हो ना, इसके बाद अगर जब आप जीवन में और आगे बढ़ोगे ना, तो आपको बहुत सारी डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ेगी। वो जो डिफिकल्टी फेस करनी पड़ती है, फिर एक वक्त गुजर जाता है, दोबारा टेंथ देने का मौका नहीं मिलेगा, दोबारा आपको टेंथ का पेपर देने का मौका नहीं मिलेगा। एक बार सत्तर परसेंट आ गए तो माँ बाप भी आपको दोबारा टेंथ नहीं कराएंगे। लेकिन सोचो अगर आपको नब्बे आ गए तो कितनी अच्छी बात होगी, आपके पंचानवे आ गए तो कितनी अच्छी बात होगी। दोबारा टेंथ करने का मौका केवल एक बार मिलेगा। कैसे? या तो आप फेल हो जाओ तब, अन्यथा दोबारा टेंथ देने का मौका नहीं मिलेगा और फिर जीवन पर आप वही मार्कशीट लेके गुजरोगे। चलो मैं आपको इसके कुछ ड्रॉबैक्स बताता हूँ, क्या क्या नुकसान है। सबसे बड़ा मैं आपको टेंथ की मार्कशीट का नुकसान बताता हूँ। जब आपकी टेंथ की मार्कशीट पे नंबर कम होते हैं, आप कहीं भी इंटरव्यू देने जाते हैं, पहला आपका सर्टिफिकेट टेंथ का ही होता है। आपका जब वो सर्टिफिकेट जाता है ना, तो यार इतने नंबर, समझिए, बट कहते हैं ना, single sheet of paper can not decide your future. लेकिन ये बात तभी लागू होगी बच्चे जब आप मेहनती होंगे, तब आपने सब कुछ किया तब आपका रिजल्ट कमजोर हो जाए, अलग बात है, आपने नॉलेज तो हुआ ना आपको। लेकिन सोचो कामचोरी करके भी आपका नंबर जब कम आएगा, मार्कशीट में कम नंबर लिखा होगा, क्या करोगे बच्चे? बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स को आपको फेस करना पड़ेगा। इसलिए आपको मेहनत करना चाहिए, आपको पढ़ाई करना चाहिए, आपको सोचना चाहिए कि भाई ये मेरे लिए कितना जरूरी है, क्या है। सबसे बड़ा ड्रॉबैक, कोई इंटरव्यू देने जाओगे प्रॉब्लम होगा, कहीं शादी ब्याह का चक्कर होगा तब बड़ी समस्या हो जाएगी। भाई मान ली मान लीजिए आपकी मार्कशीट मांगी जाएगी भैया फलाने की मार्कशीट दे दो या फलानी की मार्कशीट दे दो, तब समस्या होगी बच्चे। लड़की हो या लड़का, ये सब चीजें पूछी जाती हैं, समझ रहे हो? तो यार इन सब चीजों में दिक्कतें आपको फेस करनी पड़ेंगी। मान लीजिए आपको ही कहीं आगे चल के कोई ऐसी जॉब है जिसमें टेंथ का सर्टिफिकेट के नंबर मायने रख रहे हैं, क्योंकि रूल्स आजकल चेंज हो रहे हैं, इसलिए टेंथ के नंबर उतने ही आपके जीवन में इंपॉर्टेंट रखते हैं जितना आप आ, आपके लिए सारी क्लास के नंबर मायने रखते हैं। इसलिए बहुत अच्छे से पढ़ो यार, बहुत मेहनत करो। कोई जब सौ में सौ जिस दिन तुम मैथ में लेके आओगे ना, तो फिर उस दिन जब रिजल्ट आप किसी को दोगे ना, अरे यार मेरे सौ में सौ थे, ये ओवर कॉन्फिडेंस, आंखों से आग निकलेगी एकदम। वो बच्चा मैं, और ऐसा नहीं कि सौ में सौ नहीं ला सकते हो, पिछले साल भी सौ में सौ लाने वाले ना जाने कितने बच्चे थे इस चैनल के। और आपको विश्वास नहीं, आप शॉर्ट्स जाके देख लो, मैंने अपलोड किया है, मेरे बच्चे अपने बच्चे।
पूरे यूपी की चौथी रैंक दी है इस चैनल ने नमन गुप्ता जी को, वाराणसी के रहने वाले हैं। विश्वास नहीं है तो जाके आप न्यूज़ चैनल पे देख लो, सर्च कर लो Naman Gupta UP board topper, आपको पता चल जाएगा कि उन्होंने साफ साफ बोला कि मैं GYANODAY ke guru ji से पढ़ा था, मैंने उनसे कांटेक्ट नहीं किया, उन्होंने खुद कांटेक्ट किया। मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे से पढ़ता था, खुद उसने बोला, जब मैंने वो वीडियो देखा तब मेरे को यकीन हुआ। तो आप समझ सकते हो कि आप अगर मेहनत करना चाहोगे तो यार सब कुछ है, नहीं करना चाहोगे तो कुछ नहीं है। This is only totally depend upon you कि यार आप अपनी लाइफ में क्या बनना चाहते हो, टोटली डिपेंड अपॉन यू। चले बच्चों आगे चलते, यहाँ पे देखो जो नेत्र निकट स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता। अब देखो ये निकट का नहीं देख पाते, अगर निकट का नहीं देख पाते इसका मतलब ये पास का तो देख लेते होंगे, आ सॉरी दूर का तो देख लेते होंगे, ये दूर का तो देख लेते होंगे। और अगर ये दूर का देख लेते हैं तो इसका मतलब इनकी आंखों में कौन सा दोष है? दूर का देख लेते हैं इसका मतलब इनकी आंखों में कौन सा दोष है? दूरदृष्टि दोष। इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या था? निकट दृष्टि दोष। आगे चलते हैं, जरा दूरदर्शिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? देखो अवतल लेंस से करेंगे, बिल्कुल नहीं। अभिसारी मतलब उत्तल ही होता है, उत्तल से करेंगे, बिल्कुल नहीं। किससे करेंगे? द्विफोकसी लेंस से करेंगे। कैसे करेंगे? ऊपर लगा देंगे अवतल लेंस, ऊपर लगा देंगे अवतल लेंस और नीचे लगा देंगे उत्तल लेंस, है ना। इस तरीके से दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। आपने ऐसे चश्मे बहुत ज्यादा देखे होंगे कि नीचे थोड़ा सा फूला हुआ, अंदर थोड़ा पिचका हुआ। ठीक, चलो आगे चलते हैं। मानव नेत्र में स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कम या अधिक हो जाने पर उसकी आंखों में दोष उत्पन्न हो जाता है। मानव किसी भी वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता, यह दोष कौन सा है? अच्छा, ये बहुविकल्पी क्वेश्चन नहीं है ना, ये तो अभी वही दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष वाला है सब। ठीक, तो ये वही सारी चीजें हैं। अच्छा लगा है ना। चलिए आगे बढ़े हम लोग, एक मिनट अब रुकना सारे बच्चे, आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड रुकना बस, हम आगे बढ़ा लेते हैं। ठीक, अब हमारे पास यहाँ पे कुछ दोष थे, इनको हम बताना आपको लिए स्टार्ट करते हैं। देखो दूरदृष्टि दोष हम आपको बता चुके हैं क्या होता है, दूरदृष्टि दोष को हम आपको बता चुके हैं कि क्या होता है आखिर। ठीक है, दूरदृष्टि दोष हम आपको बता चुके हैं क्या होता है, पूरा बता चुके हैं। निकट दृष्टि दोष बता चुके हैं, जरा दृष्टि दोष बता चुके हैं। अब आपको बताते हैं आबिंदुकता क्या होता है। आबिंदुकता क्या होता है, जैसे मान लो एक ऊर्ध्वाधर वस्तु है और कोई क्षैतिज वस्तु है। ऊर्ध्वाधर मतलब होता है खड़ी खड़ी और क्षैतिज मतलब होता है पड़ी पड़ी। अब आपको सामने कोई चीज खड़ी है लेकिन आपको नहीं पता चल रहा कि वो खड़ी है, आपको लग रहा है वो पड़ी है।
आपको लग रहा है कि वो पड़ी हुई है, इसका मतलब क्या है कि आपकी आंखों में एक दोष आ चुका है जिसे हम अबिंदुकता कहते हैं। इस दोष को दूर करने के लिए आंखों में जो लेंस लगाया जाता है वो बेलनाकार लगाया जाता है, मतलब ऐसे डंबल शेप में ऐसे बना होगा, ठीक, बेलनाकार लेंस लगाया जाता है आंखों में, ठीक। आगे मेरी बात समझ में, ये आंखों में बेलनाकार लेंस बनाया लगा दिया जाता है। क्लियर हो गई इतनी बात? आगे चले हम लोग। अब एक मिनट रुकना जरा, इसकी डेफिनेशन वगैरह यहाँ देख लो। इस दोष में समान रखी वस्तुओं की क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर वस्तुएं एक साथ नहीं दिखाई देती, दोनों एक साथ नहीं दिखाई देंगी। और ये कैसे होता है, ये क्यों दोष हो जाता है? जो आगे की हमारी कार्निया होती है, जो काला वाला हिस्सा है, जो कार्निया है, ये जो कार्निया होती है, ये कार्निया गोल नहीं होती है, ये पूरी गोल नहीं होती है, इसलिए ऐसा होता है, ठीक। तो ये कार्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण, यानी वो गोल नहीं होती, इसलिए दोष पाया जाता है। इसमें हम लोग उचित फोकस दूरी का बेलनाकार लेंस लगाते हैं। फिर आते हैं हम लोग पढ़ते हैं वर्णांधता क्या होता है। वर्ण अंधता, वर्ण का अर्थ होता है रंग, वर्ण का अन, रंग, वर्ण का मतलब होता है रंग, और वर्णांधता मतलब रंगों वाला दोष। अब बहुत सारे लोगों को देखा होगा, जैसे आ, कुछ लोग हरे कलर को नीला कहते हैं। मैं बचपन में बहुत लोगों को देखता था, वो कहते थे जाओ तुम नीला रंग ले आओ, जबकि वो हरा रंग होता था। हरे को नीला, नीले को हरा कहते हैं, नारंगी को लाल कहेंगे, और जो आ, ब्राउन कलर है उसको बोलेंगे लाल, ला, लाल वाला ले आओ। तो ये सब क्या है? ये वर्णांधता है, रंगों में पहचान नहीं कर पा रहे हैं वो। ये क्या होता है? ये जन्म से पाया जाता है। इसका कारण क्या है? जन्म से पाया जाता है, बचपन पैदा हुए हो आपके अंदर ये गुण आ चुका है पूरा, ये फैमिली में ही पूरा होता है कि भैया वो फलाने इस रंग को ये कहेंगे। बात समझ में आ गई? तो मनुष्य के मनुष्य नेत्रों की पहचान ना कर पाए, इस दोष से पीड़ित व्यक्ति ठीक प्रकार से क्या करता है, रंगों में अंतर नहीं बता पाता। इसका कोई उपचार नहीं है, इसका कोई उपचार ही नहीं है, केवल इसका एक ही उपचार है, वो हम बताते हैं आपको। मेंटल नहीं समझ में आया, बताते हैं। बच्चे को शुरू से लाल रंग है ना, वो पीला बोलते हैं तो उसको लाल वाले पीले वाले का नाम ही उसको लाल ही याद करा दो। बताओ भैया जी ये पीला वास्तव में पीला है, ये पीला है, उसको बताओ, अरे इसको लाल कहा था यार, इसको लाल कहा था, बस लाल कहेगा। अब वो कहीं भरी बाजार में उसकी बेइज्जती नहीं होगी, पीले को लाल कहता है, क्या मतलब है? उसको तो पीला दिखाई दे रहा है, लेकिन उसको पढ़ाया तो लाल गया है ना। ये वाली, ये ऐसा कर सकते हैं, समझ गए? हम्म, हमारी आगे आने वाली पीढ़ी कहीं ऐसी अगर इस दोष से पीड़ित हुई तो हम उसको ऐसे ही करेंगे। अगर नीला होगा, वो नीला, हरे को नीला बोलेगा तो हम जान जाएंगे अच्छा इसको दोष है, इसको उल्टा पढ़ाएंगे। अब इसको हरा पढ़ाएंगे, कहेंगे कि ये नीले को हरा बोलता है, जिसको हम लोग जो है नीले को बोलेंगे बच्चा ये नीला नहीं है, ये हरा रंग है, इसको हरा ही बदलो बोलो। समझ गए बच्चे? क्लियर ना? ये ऐसे कर सकते हो। ये क्या होता है, आंख में जो हमारी रेटिना होती है, उस रेटिना के अंदर जो मांसपेशियां होती हैं, वो जो सेल्स होती हैं, वो दो टाइप की होती हैं, एक शंक्वाकार होती हैं और एक दंडाकार होती हैं। नोट कर लो कहीं पर, जो शंक्वाकार होती हैं वो रंगों को बताती हैं कि ये कौन सा रंग है, ठीक है। और जो दंडाकार हमारी कोशिकाएं होती हैं वो प्रकाश की, की सुग्राहिता, यानी प्रकाश कितना तेज है, प्रकाश कितना कम है, उसके लिए वो क्या होती हैं, सेंसिटिव होती है, यानी सुग्राही होती है। दंडाकार प्रकाश के लिए, शंक्वाकार हमारी रंग के लिए। ये क्वेश्चन आता है, ठीक। तो यहां तक बच्चों क्लियर है? एक बार मुझे बता दो, फिर मैं आगे चलूंगा और आप लोगों को बताते रहूंगा, मैं पढ़ाते रहूंगा ऐसे ही। फाइनली हम लोग बहुत सारे लोग हैं, लेकिन यार सेशन को बहुत सारे बच्चों ने अभी भी लाइक नहीं किया है। तुम लोगों का काम है कि प्लीज़ लाइक करके शेयर करते रहो, ठीक है। आ गई मेरी बात समझ में? ये जो एक लड़का बार बार लिख रहा है ना, डांस करो प्लीज़, डांस करो प्लीज़, कल आप लोग सेशन देख रहे थे तो आ, उसमें एक लड़का लिख रहा था डांस करो प्लीज़, डांस करो प्लीज़। कौन था पता है? वो जो छुटकू हमने आपको लोगों को दिखाया था ना, रेड कलर का कपड़ा पहने हुआ था, वो मेरे मम्मी के फ़ोन से कमेंट कर रहा था। ये उसी की हरकतें अभी भी कर रहा है, देखो ये वही कर रहा है कि डांस करो प्लीज़, डांस करो प्लीज़। मेरे से आज बोल रहा था सुबह से कि डांस करना आज क्लास में। अभी यहाँ तक खड़ा था, अभी मैंने इसको बोला कि चलो यहाँ से जाओ अभी थोड़ी देर। चलो, मुर्गा मॉर्निंग में क्यों जग जाता है? क्योंकि उसके अंदर जो दंडाकार कोशिकाएं होती हैं उस वो बहुत कम होती हैं, जिसके कारण क्या होता है कि वो मॉर्निंग में ही जग जाता है और शाम होते ही सो जाता है। चलो भाई आगे चलें, बालको यहाँ तक सभी को क्लियर है। अब यहां से हमारे पास क्वेश्चन शुरू हुआ है कि हम यार प्रिज्म किसे कहते हैं, कि आखिर हमारा प्रिज्म क्या होता है, प्रिज्म हम किसे कहते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारे पास आया है, सभी लोग शेयर करते रहो और मैं आप लोगों को प्रिज्म दिखाने आ रहा हूं, बस एक मिनट रुकना आप, ठीक है। मैं आपको प्रिज्म दिखाता हूं कि प्रिज्म किसे कहते हैं। प्रिज्म देखा आप लोगों ने कभी? ये देखो प्रिज्म है, और ये आ, एक बहुत प्यारे स्टूडेंट के द्वारा हमें गिफ्ट में मिला था, ठीक है। तो ये गिफ्टेड है, आप लोगों को पढ़ाने के लिए आया है। ये हमारा प्रिज्म है, या आप प्रिज्म देख लीजिए ऐसे, ये प्रिज्म होता है। इस प्रिज्म में आप जरा ध्यान से देखोगे तो इस प्रिज्म में आपको तीन सतह दिखाई देंगी जो कि आयताकार हैं। देखते हैं जरा ध्यान से, ये पहली सतह है, फिर उसके बाद ये दूसरी सतह है, फिर उसके बाद इसको पलट दिया मैंने, तीसरी सतह। तीन सतह हैं, ये पहली देखो जरा ध्यान से, ये पहली, ये दूसरी, ये वाली तीसरी सतह आयताकार होती है, और दो सतह इसकी त्रिभुजाकार होती है, इसकी ये वाली सतह और इसकी ये वाली सतह त्रिभुजाकार होती है। तो आपसे कोई पूछेगा कि प्रिज्म क्या होता है, आप तुरंत बता दोगे दो सतह इसकी जो होती है ये हमारी त्रिभुजाकार है, और जो ये वाली तीन सतह हमारी जो है ये हमारी कौन सी है, ये हमारी आयताकार। अच्छा, मैं अपने चश्मे में अभी देख पा रहा हूँ, मुझे सातों रंग इसमें दिखाई दे रहे हैं। मैं आपको सही बता रहा हूँ, इसमें मुझे सातों रंग दिखाई दे रहे हैं इस प्रिज्म में, ना जाने आपको दिखाई दे रहे होंगे कि नहीं।
मैं थोड़ा नीचे करता हूँ, सात रंग आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं, मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ इसको, मेरे को चश्मे में इसमें सातों रंग दिखाई दे रहे हैं, कलर। ठीक, चलिए समझ में आ गया होगा इतनी बात। चलिए हम लोग आगे चलते हैं, चीजों को और समझते हैं थोड़ा। तो प्रिज्म का अगर आपसे चित्र बनाने को पूछेगा तो कैसे बनाओगे? मैं चित्र बना रहा हूं प्रिज्म का, देखो कैसे बनाते हैं, देखना बच्चे, ठीक है। हम्म, ठीक है, ये हमने बनाया प्रिज्म। अब इसको हम थोड़ा और थ्री डी में बदलते हैं। अभी हमने टू डी बनाया है, इसको हम थ्री डी में बदलते हैं। देखो ऐसे हो गया ये प्रिज्म। इसकी एक सतह कहाँ होगी? ऐसे होगी, इसके पीछे है ना, ऐसे, इसके पीछे एक सतह होगी ऐसे ऐसे, इस तरीके का बना होगा प्रिज्म, है ना। ये वाली सतह देखो, ये वाली, ये हमारी त्रिभुजाकार सतह है। ये वाली जो आगे आपको दिखाई दे रही है, ये वाली हमारी त्रिभुजाकार सतह है। और तीन सतह इसमें हमारी आयताकार होती है। तो बस इतना ही लिखा है कि इसमें हमारी तीन सतह जो होती है वो आयताकार होती है, दो सतह जो इसमें होती है वो त्रिभुजाकार होती है। इतना ही क्वेश्चन आता है। अब क्वेश्चन आता है कि प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। तो ये हम प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन समझेंगे आप लोगों के लिए। बस एक सेकंड रुको जरा, मैं ब्लैक एक पेज ऐड कर लेता हूँ, यहीं से मैं बताता हूँ। अच्छा चलो इसी पेज पे बता देता हूँ, जगह है मेरे पास। चलो देखो, अब प्रिज्म से कैसे होता है प्रकाश का अपवर्तन। बच्चों ये है हमारे पास प्रिज्म। अब ध्यान से समझने की प्लीज कोशिश करना, फिर हम आगे अभी और क्वेश्चन कराएंगे अभी, ठीक। अब इसके बाद ये हमारे पास प्रिज्म है। अब आपको पता है कि ये जो हमारे पास प्रिज्म है, एक प्रकाश की किरण इससे जा रही है ऐसे, ये एक रंग की प्रकाश की किरण है। ये क्या है? प्रकाश की किरण है, ठीक। और इसका नाम है पीक्यू। ये पीक्यू प्रकाश की किरण, और ये लेंस है ए, बी और सी। यहां पर जो कोण बनता है इसको हम लोग बोलते हैं प्रिज्म कोण, इसे ए से लिखा जाता है। अब आपको पता है कि प्रकाश की जो हमारी किरण है, ये प्रकाश की किरण इसके अंदर जाएगी, ले प्रिज्म के अंदर, तो यहां इसको मिलेगा एक अभिलंब, यहां इसको एक अभिलंब मिलेगा ऐसे ऐसे, ठीक, जो कि इस सतह पर 90 डिग्री का कोण बना रहा होगा। ये सतह पर 90 डिग्री का कोण बना रहा होगा। अब ये प्रकाश की किरण क्या करेगी, आपको पता है कि इसको सीधे जाना चाहिए ऐसे, इसको ऐसे सीधे जाना चाहिए, लेकिन ये प्रकाश की किरण ऐसे झुक जाएगी। क्यों? क्योंकि बाहर वायु है और जो प्रिज्म हमारा बना है वो कांच का बना है, और वायु से कांच में जब प्रकाश किरण जाती है तो झुक जाती है। ये आर दिशा में चली गई, क्यू आर दिशा में चली गई। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि हमारे पास एक प्रिज्म है, एक प्रकाश की किरण पी क्यू जा रही है, प्रिज्म की सतह ए बी पर पड़ती है, पड़ने के बाद ये अभिलंब से दूर हटती है और अभिलंब से दूर हटती है और झुक जाती है और क्यू आर दिशा में चली जाती है। अब आपको पता है कि यहाँ पे हमारे पास कांच है, अब बाहर निकलेगी तो यार अभिलंब से दूर हटेगी। भाई यहाँ पे क्या हुआ है, एक मिनट, यहाँ अभिलंब से ये अभिलंब की तरफ झुकी है, दूर नहीं हटी है, अभिलंब की तरफ झुकी है, ठीक, क्योंकि वायु से कांच में जा रही है। अब कांच से जब वायु में जाएगी तो क्या होगा, अब इसको फिर से एक अभिलंब मिलेगा। ये देखो यहाँ पर फिर से एक अभिलंब मिलेगा। ऐसे अभिलंब बहुत सारे हो सकते हैं, जहां भी चाहो वहां बना सकते हो, ठीक। अभी प्रकाश किरण को सीधे जाना चाहिए था ऐसे निकल के, लेकिन सीधे नहीं जाएगा, ये क्या करेगा, अभिलंब से दूर हटेगा ऐसे, यानी प्रकाश की किरण अब ये आर एस दिशा में चली गई, पी क्यू आर और एस। मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, जो किया वो पीछे लिखा है, लेकिन पहले मैं मुंह से बोल के बताता हूँ कि हमारे पास एक प्रिज्म है और प्रिज्म की सतह है, प्रिज्म की सतह है ए बी, थोड़ा सा पानी दे दिया जाए, एक प्रिज्म है उसकी एक सतह है ए बी, प्रकाश की किरण पी क्यू जो है सतह ए बी पर गिरती है, गिरने के बाद ये क्यू आर दिशा में चली जाती है क्योंकि प्रकाश की किरण वायु से कांच में जा रही है, यानी विरल से सघन माध्यम में जा रही है। अब क्यू आर दिशा से ये आर एस में जाती है, क्यों जाती है? क्योंकि कांच से वायु में जा रही है, ठीक। अब ये निकल गई, अभिलंब से दूर हटी, यहाँ अभिलंब की तरफ झुकी, राइट, इतनी बात क्लियर हो गया। यहाँ जो प्रिज्म बनता है कोण, ये बनता है हमारा प्रिज्म कोण। आगे बात समझे, ये क्या बनता है, प्रिज्म कोण। यहां तक अच्छे से क्लियर हो गया। अच्छा अब और आगे जरा ध्यान से देखो, यहां पे एक कोण बन रहा है, इसको हम आपतन कोण कहते हैं। यहां पर जो कोण बन रहा है, ठीक है, ये कोण ई कहते हैं। ई क्या का अर्थ क्या होता है, यहां पे एक कोण बन रहा है जिसको हम आई बोलते हैं। आई मतलब होता है आपतन कोण, आई मतलब होता है आपतन कोण, और ई मतलब होता है निर्गत कोण। क्या होता है, निर्गत कोण। ई क्यों लिखा, ई फॉर इमरजेंट, इमरजेंट का मतलब बाहर निकलने वाला, तो ये ई कोण इसीलिए नाम दिया गया। यहां पे जो कोण बन रहा है ये हमारा आई है, जिसको हम अपवर्तन कोण बोलेंगे। यहां पर भी जो कोण बन रहा है ये हमारे पास I dash है, आपतन कोण होगा इस वाली सतह के लिए। इतना काम हम लोगों ने किया। देखो बच्चे, मैं वो टीचर नहीं हूं जो आपकी कमेंट पढ़ के आपको इम्प्रेस करूं। मेरा काम है पढ़ाई कराना, आप लोगों को मेहनत कराना, इस चीज़ पे ध्यान देना। आपको जो यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर्स मिलते हैं पढ़ाने के लिए और वो लोग कमेंट्स बार बार देखते हैं, आप लोगों को बहुत अच्छा लगता है। आपको वहाँ पे टीचर्स प्यार से बोलते हैं, बाल झटकते हुए कभी कभी आपको I love you भी बोल देते हैं, आपको जवाब भी दे देते हैं, मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे। मैं वैसा नहीं कर पाऊंगा। क्यों नहीं कर पाऊंगा? क्योंकि मैं आपको सिर्फ पढ़ाने आया हूँ बच्चे, ठीक है। यहाँ पे हम आप लोगों को आ, प्यार से बोलकर इम्प्रेस करने के लिए, अपना व्यूज़ बढ़ाने के लिए मैं ऐसा नहीं कर सकता। आपका समय बर्बाद नहीं करूंगा, क्योंकि अगर मैं आपको प्यार से एक शब्द बोल दिया बच्चे I love you, अब सामने वाले को यार खराब लग गया, वो तो भाग जाएगा यार, मेरे बात का जवाब नहीं दे रहे हैं। तो ये सब चीज़ें कहीं और चलती होंगी, हमारे चैनल पर नहीं चलती। यहाँ सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई होती है, डेडिकेशन की तरह से हम भी लगे रहते हैं और आपका भी डेडिकेट, यही कारण है कि यहीं से अच्छे से टॉपर निकलता है। मजे करने वाले बच्चे हमारे चैनल पे आपको कभी नहीं मिलेंगे। आपको हमारी कमेंट्स में कभी भी उल्टा सीधा लिखा हुआ कभी नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि इधर तुरंत उसको उड़ा दिया जाता है। चलो, तो यहां तक मेरे को इतना लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं एक बार फिर से बोल के बता देता हूं क्या क्या किया है अपने ने। हमारे पास एक त्रिभुज है, प्रकाश की किरण PQ त्रिभुज की सतह AP पर गिरती है, AB पर गिरती है, गिरने के बाद त्रिभुज के अंदर जाती है और अभिलंब की तरफ झुक जाती है क्योंकि वायु से कांच में जा रही है। अब प्रिज्म से बाहर निकलेगी एसी एसी सतह से और अभिलंब की तरह अभिलंब से दूर हट जाएगी क्योंकि प्रकाश किरण कांच से वायु में जा रही है। अब यहाँ पे जो कोण बन रहा है उसको आपतन कोण कहेंगे, अभिल PQ किरण के बीच में और इस अभिलंब के बीच में। यहाँ पे जो बन रहा है ये आ, जो कोण बन रहा है ये हमारे पास क्या ई है, जिसको हम निर्गत कोण कहेंगे। इतनी बात सभी को समझ में आ गई। इस प्रकार हमें यह पता चलता है कि जब प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है तो प्रकाश किरण पहले सीधे जाती है फिर झुकती है। ये बात मेरे को पता चली, ठीक। अच्छा, अब थोड़ा और आगे जरा ध्यान देना। अगर हम प्रकाश की किरण अगर हम प्रकाश की किरण PQ को आगे बढ़ाएं और RS को पीछे बढ़ाएं तो एक बिंदु पर काटेंगी, उस बिंदु को हम T कहेंगे, T कहते हैं। और यहां पर एक कोण बनता है, इस कोण को हम इससे लिखते हैं और इसे हम कहते हैं डेल, इसे हम डेल कहते हैं। डेल क्या होता है? कोण होता है। इस डेल का एक नाम होता है जिसे हम विचलन कोण कहते हैं, इसको हम विचलन कोण कहते हैं। जो भी बातें मैंने मुंह से बोली हैं वो सारी बातें हमारी यहां लिखी हैं। ये देखो, दिख रहा है आपको, सारी बातें यहां पर लिखी हैं। आगे चलते हैं, यहां पर मेरे को आपका आंसर चाहिए, जल्दी से मुझे प्लीज बताइए कि इसका आंसर क्या होगा।
जल्दी से बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। तेनु काला चश्मा जचता है, जचता है काले मुखड़े पे। जल्दी बताना, श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना है? तीन रंग, चार रंग, पांच रंग, सात रंग। श्वेत रंग, श्वेत रंग का मतलब होता है व्हाइट लाइट, कितने रंगों से मिलकर बना है? जल्दी से प्लीज मुझे बताइएगा मेरे बच्चे, श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना हुआ है? कितने रंग होते हैं उसमें? तीन होते हैं, चार होते हैं, पांच होते हैं, सात होते हैं। अरे बचपन में पढ़ा था मेरे बच्चे, श्वेत प्रकाश आपने बचपन में पढ़ा था कि श्वेत प्रकाश क्या होता है, व्हाइट लाइट क्या होती है। इसमें सात रंग होते हैं, कौन कौन से होते हैं याद कर लो फलाने जल्दी से। विब ग्योर, कौन से रंग होते हैं? विबग्योर, सात रंग होते हैं। V I B G Y O R, V for violet जिसे हम कहते हैं बैंगनी, ओके। उसके बाद I for indigo, I for indigo, indigo मतलब जामुनी, है ना। उसके बाद बी फॉर ब्लू मतलब नीला, O for G for green यानी कि हरा, ओके, वाई फॉर येलो यानी कि पीला, और ओ फॉर ऑरेंज यानी कि नारंगी, और आर फॉर रेड यानी कि लाल। तो सात रंगों के मेल से बना होता है। और इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, यहीं से क्वेश्चन आएगा बच्चे, सात रंग होते हैं, ठीक। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो जो रंग सबसे अधिक विचलित होता है वो कौन सा है? प्लीज आंसर फास्ट, जल्दी से प्लीज मुझे इतना बताना। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं मास्टर आपकी डिग्री क्या है, मास्टर आपने क्या किया है, मास्टर आपकी डिग्री क्या है? कक्षा दस, कक्षा बारह, बीएससी, एमएससी, बीएड और अभी एक डिग्री और चल रही है, जब कंप्लीट हो जाएगी तो बता देंगे। यूपी टेट, सी टेट पास कर चुका हूं। चलो भाई, जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है, देखो कैसे गुजरता है, जरा ध्यान से देखो। जब प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है तो उस घटना को हम क्या बोलते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। एक मिनट रुकना, अभी हम डीप में बताएंगे सारी चीजें। ये है मान लीजिए हमारे पास प्रिज्म, ठीक, और ये है प्रकाश जिसको हम बोलते हैं श्वेत प्रकाश।
है ना, श्वेत प्रकाश यानी इसमें सातों रंग है। जो प्रकाश सबसे कम झुकता है वो होता है बैंगनी, है ना। ये सीधे जाना चाहिए था, इसको इसको सीधे चला जाना चाहिए था, लेकिन देखो थोड़ा झुक गया। अभी हमने पढ़ा है कि झुकता है, है ना। उसके बाद जो कम झुकता है, सबसे कम झुकता है वो है लाल, और जो सबसे ज्यादा झुकता है वो है बैंगनी। जो सबसे ज्यादा झुकता है वो है बैंगनी, और जो सबसे कम झुकता है वो लाल। ओके बालक, आ गई इतनी बात सभी को समझ में? जल्दी जल्दी से मुझे बता दो प्लीज, मुझे नहीं लगता कि आपको एक परसेंट भी कोई डाउट होगा। तो सबसे ज्यादा झुकने वाला बैंगनी, सबसे कम झुकने वाला लाल, बाकी इसमें सात कलर और होते हैं, आगे भी पढ़ेंगे सारी चीजें। तो श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से गुजरती है तो सबसे अधिक विचलित होती है, वो कौन सी है? कौन सी सबसे ज्यादा होती है? बैंगनी। ठीक, क्या होगा इसका आंसर? सी होगा। सारे बच्चों ने भी इसका आंसर सी ही दिया हुआ है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है कि आप लोग बहुत अच्छे अच्छे से आंसर कर रहे हो। ओके, चलिए आगे चलते हैं। जब हाँ, इस बार बोर्ड एग्जाम में हो सकता है कॉपी चेक करने के लिए हमको बुलाया जाए। तुम लोग तो ऐसी बात करत हो यार। हाँ देखो, दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? दृश्य प्रकाश, दृश्य प्रकाश का मतलब क्या होता है कि जो लाल रंग से लेकर लाल से लेकर बैंगनी तक का जो प्रकाश होता है, है ना, पूरा सातों रंग, उसको दृश्य प्रकाश बोलते हैं। किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है? मैं आपको भी ऐसा सिखा दूंगा ना, आप भूलोगे नहीं कभी जिंदगी में। बस एक मिनट इंतजार करो, मैं अभी पूरा कॉन्सेप्ट आगे बताने वाला हूं। क्या होता है जल्दी बताओ। तो दृश्य प्रकाश में किस रंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? बैंगनी का, लाल का, नीला का। एक बात करो, याद करो, पुष्पा मैं झुकेगा नहीं साला, ये कौन बोलता है? लाल रंग बोलता है। और जो बोलता है मैं झुकेगा नहीं साला, वो कम झुकता है ना, और जो कम झुकता है उसकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा होती है। बस अब याद रहेगा तुम्हें। ठीक, क्या बताया सर ने कि जब कोई प्रकाश ऐसे गुजर रहा है, ये लाल रंग है, ये बैंगनी है, ठीक है, ये ये बैंगनी है और ये लाल है। जो ज्यादा झुकेगा उसकी तरंग दैर्ध्य कम, जो कम झुकेगा उसकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा। तो कौन कहता है मैं झुकेगा नहीं साला? कौन बोलता है? ये बोलता है लाल रंग। ठीक, तो ये हमारी तरंग दैर्ध्य अधिकतम होती है किसकी? लाल रंग की होती है। और सबने भी आंसर दिया है सर बी होगा। वेरी गुड। देवेश, ऋतु, दिशा और अमित, प्रतीक, रमाशय, पुनीता, रमेश, हरेंद्र, टार्जन the wonder car, Sahil Gupta, Anuj Verma, Ramcharan, Anuj Verma, Amit, Himanshu, Devika, Rajesh, Noori, Fatima, very good. बहुत अच्छे अच्छे वो आ, क्या भेज रहे हो बच्चे, इसको क्या एप्पल है क्या? Thank you so much.
ठीक, समझ गए? चलो आगे चलते हैं। अब इसको जरा ध्यान से देखो, जरा मैं कुछ समझाने जा रहा हूं बालको, अगर मन करे दिल करे आपका तो समझ लेना। तो ये मान लीजिए हमारे पास क्या है, ये एक है प्रिज्म, इसको क्या कहा था, इसको कहा था प्रिज्म, और एक प्रकाश की किरण ऐसे गुजरत है और इसको हम बोलते हैं श्वेत प्रकाश। इसके पहले क्या था, हमने प्रकाश की किरण ली थी। कब कब लिया था सर जी प्रकाश की किरण? बच्चे ये देखो प्रकाश की किरण एक लिया था, इसमें हमने श्वेत प्रकाश लिया, यानी सातों रंग इसमें जा रहे हैं अंदर, ठीक है। तो ये सातों रंग जा रहे हैं और ये जा रहे हैं, इसको श्वेत प्रकाश बोलेंगे। अब क्या होगा कि इसमें से पहले कुछ बच्चे ऐसे चित्र बनाते हैं, मैंने देखा है बहुत सारे बच्चों के बोर्ड की कॉपी ऐसे। अरे खिलवाड़ नहीं करे यार, अच्छे से बनाना है, ठीक है। तो क्या होता है कि सबसे पहले थोड़ा झुकाना है, ठीक, सबसे पहले थोड़ा झुकाना है। मैं और थोड़ा अच्छे से बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, जरा ध्यान से देखो। ये सीधे जाना चाहिए था ऐसे, और थोड़ा बनाते हैं, ए हे हे रुको, ऐसे, ठीक, ये सीधे जाना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या कि सबसे पहले ये लाल रंग की प्रकाश की किरण है और उसके बाद ये बैंगनी रंग की प्रकाश की किरण है। यहीं से झुकना, यहीं से कलर का यह टूटना चालू हुआ। अब बैंगनी वाली तो ऐसे चली गई और झुकी, लाल वाली भी और झुकी, ये क्या हो गई, लाल हो गई, और ये क्या हो गई, बैंगनी हो गई। ओके, दो हो गई। अब बाकी कलर के लिए मैं व्हाइट कलर का इस्तेमाल कर लेता हूं क्योंकि मेरे पास और कलर करेंगे तो बहुत समय लगेगा। ये दूसरी प्रकाश की किरण हो जाएगी, ठीक है, ध्यान से समझना। ये दूसरी प्रकाश की किरण हो जाएगी, दूसरी हो गई, ये तीसरी हो गई, चौथी हो गई, पांचवी हो गई और ये छठी हो गई। सात रंग हो गए टोटल। कितने हो गए? सात रंग टोटल हो गए। अगर हम यहां पर पर्दा बनाएं, ठीक, यहां पर क्या बना दें, पर्दा बना दें, तो ये सातों रंग ऐसे दिखेंगे। ऐसे देखो, V I B G Y O R, Hindi में इनके नाम लिख देना जो मैंने अभी पीछे बताए। ऐसे चित्र बना के आना है पेपर में, है ना। ऐसे चिली बिलौआ नहीं बनाना है, ऐसे बना दिया यार तुम लोग ऐसे करके, ऐसे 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 ऐसे। अरे हम देखे हैं ना कॉपी, इसीलिए तो बता रहे हैं। बोर्ड पेपर में ऐसे कॉपी आती है, चित्र बना दिया इसे इसे फैला रहे हैं, फिर मास्टर भी इसे काट के नंबर देते था जीरो। समझ गए? सर बिस्कुट खाना है? अरे धन्यवाद भैया, बिस्कुट नहीं कहा था, बिस्किट कहा थे।
ठीक है, आगे मेरी बात समझ में बच्चे, सभी को इतनी बात क्लियर है अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं किसी को, अच्छे से क्लियर हो गई बात। तो ये हो गया प्रिज्म, सात रंगों में बट गया। अब बच्चे पेपर में आता है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या होता है। तुमने क्या देखा? अरे आपने देखा कि एक था प्रिज्म हमारे पास, इससे प्रकाश की किरण इसकी आयताकार सतह पे गिरी और सात रंगों में हो गई डिवाइड। सात रंगों में डिवाइड होने की ये जो घटना थी इसको ही हम कहते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, dispersion of line in the English language. तो हमने क्या पढ़ा कि जब कोई प्रकाश श्वेत इस प्रिज्म से गुजरता है तो अपने सात रंगों में बट जाता है। प्रकाश की इस घटना को, सात रंगों में बटने की घटना को हम प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हम वर्ण विक्षेपण कहते हैं। ये सात रंग इस तरीके से होते हैं और हमने चित्र बना दिया प्यारा सा, हमको नंबर मिल गए। अब पेपर में आएगा क्वेश्चन, देखो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यार कौन ज्यादा झुकता है। अब मुझे बताओ कि झुकना का मतलब, विचलन का मतलब झुकाव, कौन ज्यादा झुकता है? अरे बैंगनी वाला ज्यादा झुकता है, लाल वाला कम झुकता है। फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यार एक बात बताओ कि कौन ज्यादा फैलता है, प्रकीर्णन पूछा जाएगा, यानी कि प्रकाश का फैलना, है ना। तो फिर आपको तुरंत बताना है जो ज्यादा झुकता है वही फैलता है, क्योंकि जो ज्यादा झुकने की क्षमता रखता है वो ज्यादा फैल जाता है। ठीक है, तो बच्चे अब तुरंत बता दिया आपने। ठीक है, आपसे क्लियर हो गई इतनी बात। बस इतना याद रखना, तुमको लाल पीला हरा गुलाबी नहीं याद रखना, समझ गए ना। तो लाल पीला हरा गुलाबी याद रखोगे दिक्कत हो जाएगा। बस आप इतना याद रखो, विचलन यानी कि झुकना, ठीक है, प्रकीर्णन यानी कि फैलना। तो जो ज्यादा झुकेगा वो ज्यादा फैलेगा, जो ज्यादा झुकेगा उसका विचलन ज्यादा होगा, जो ज्यादा झुकेगा उसका प्रकीर्णन ज्यादा होगा। ज्यादा मतलब ज्यादा। तीसरी बात, अपवर्तनांक। अब ये अपवर्तनांक क्या होता है, हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं इस टॉपिक को। पेपर में क्वेश्चन आता है कि किसका अपवर्तनांक ज्यादा होता है। अरे जिसका विचलन ज्यादा होता है, जो ज्यादा झुकता है उसी का अपवर्तनांक भी ज्यादा होता है। तो बैंगनी का अपवर्तनांक ज्यादा हो गया और लाल का अपवर्तनांक कम हो गया। एक एक नंबर के क्वेश्चन है बालक, एक एक नंबर के क्वेश्चन है। और हम मास्टर साहब तुमको ऐसा याद कराते हैं कि तुम जिंदगी में कभी भूलोगे नहीं। ठीक है, तो याद रखो प्रकीर्णन विचलन प्रकीर्णन प्रक, विचलन प्रकीर्णन अपवर्तनांक, जो ज्यादा है, जो ज्यादा झुका उसका ज्यादा होगा। अब एक चीज ऐसी है जो इन सभी की उल्टी होती है और उस चीज को क्या कहते हैं? एक चीज ऐसी है जो इन सभी चीजों की उल्टी होती है और इसको हम बोलते हैं क्या? इसको हम बोलते हैं क्या? इसको बोलते हैं तरंग दैर्ध्य। अगर आप हमारा नोट्स जाके ऐप पे लोगे ना, तो यार भाई मैं कहता हूं कि तुम्हें कोई रोक ही नहीं सकता। तरंग दैर्ध्य क्या होती है? हमारा ऐप भी है, आपको इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए कि हमारे ऐप पर भी क्लास होती है। ठीक है, तो ये तरंग दैर्ध्य क्या होती है? वेवलेंथ। वेवलेंथ होती क्या है? ऐसे देखो, ऐसे आपने देखा होगा ना, तो ये एक विक्षोभ हो गया, ये एक विक्षोभ हो गया, इनके बीच की दूरी को हम तरंग दैर्ध्य कहते हैं, जो कक्षा नौ में हम पढ़ के आए हैं। शायद आपने नहीं पढ़ा होगा तो कोई बात नहीं, ये सब नहीं पूछा जाता है पेपर में, ठीक। ये पूछा जाएगा कि किसकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा होती है, जो ज्यादा झुकता है उसकी कम होती है, बस ये उल्टा होता है, याद रखना। ये चीज क्या होती है, उल्टा होती है। जो ज्यादा झुकेगा उसकी तरंग दैर्ध्य कम, और जो कम झुकेगा उसकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा। तो लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा, बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम। हमने पूरा आपको समझा दिया, ऐसे क्वेश्चन आएगा। सर प्रकाश का अपवर्तन लेंस आयताकार गुटके से भी होता है तो उससे रंग क्यों नहीं देखते? बेटा आयताकार गुटके से भी होता है और उससे रंग इसलिए नहीं दिखता क्योंकि वो प्रकाश जाता है फिर उसके बाद फैल जाता है, वो दूसरा एक कंडीशन है, ठीक। तो यहां तक सभी को क्लियर? चलो भाई आगे चला जाए, अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। अब यहां पर आप लोगों को रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है और अब हम देखते हैं कि आपके अंदर कितनी क्षमता है रिक्त स्थान की पूर्ति कर पाओगे। क्या आप तैयार हो? मेरा बच्चा पार्टी जल्दी से बताओ मुझे, क्या आप तैयार हो रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए? एक बार मुझे प्लीज बता दो जल्दी से, कर पाओगे आप रिक्त स्थान की पूर्ति? देखते हैं कि आप कर सकते हो कि नहीं रिक्त स्थान की पूर्ति। पूछे जाए क्वेश्चन आपसे, दिया जाए पहला क्वेश्चन। चलो भाई पहला क्वेश्चन बताओ क्या होगा। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को, देखते हैं क्या बता पाओगे आप। यार ये बड़ी गलत बात है, तुम लोग अभी सेशन को लाइक नहीं किए, जल्दी से बताना प्लीज प्लीज प्लीज, इसका आंसर बताइए। BHU class 11th entrance exam का प्रिपरेशन करवा दीजिए, टेंथ क्लास का प्रिपरेशन कर लो, उसका प्रिपरेशन भी हो जाएगा। बताओ दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति की को कौन सी वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती? इनको मतलब दूर का दिखाई देता है, इनको पास की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती। और सारे बच्चे भी इसका सही आंसर दे रहे हैं कि सर इसका आंसर भी पास होगा। Very good Yogesh, very good Anuj, very good Devendra, very good Himanshu, बहुत बढ़िया, वेरी गुड अनमोल मौर्य और नौशमान अली, ये भी बच्चा काफी दिनों से जुड़ रहा है। अभी देखो कुछ लोग दूर लिख रहे हैं, अभी भी गलत आंसर दे रहे हो। जो दोष होता है वो दिखाई देता है, जो दोष नहीं होता है, जैसे मान लीजिए दूर दृष्टि दोष है तो उसको दूर का दिखाई दे रहा होगा, पास का नहीं दिखाई देता, उल्टा होता है, ठीक। नेत्र की वह क्षमता जिससे अपनी फोकस दूरी को समायोजित करके निकट दूरस्थ वस्तुओं को फोकसित कर लेता है, कौन सी क्षमता होती है? आंसर करो, कौन सी क्षमता होती है कमेंट बॉक्स में प्लीज।
जल्दी से, कौन सी क्षमता होती है? वेरी गुड देविका, विशाल, अभी तक किसी का आंसर नहीं आया है। सबसे पहला देखते हैं किसका आता है, अभी तक किसी का नहीं आया, जिसका पहला आएगा। हाँ, सबसे तेज आंसर आया mister Yes, very good mister Yes, M R Yes नाम लिख रखा है इन्होंने। तो पहला आंसर आया है सबसे तेज समंजन क्षमता। सिर्फ एक बच्चे का नाम लेंगे जो बच्चा सबसे तेज आंसर करेगा। देखते हैं कि कौन सबसे तेज आंसर करता है। समंजन क्षमता हो गया, क्योंकि दूसरा अगला क्वेश्चन है नहीं तो तुम तेज आंसर नहीं कर पाओगे, जब मैं दिखाऊंगा तभी तो होगा ना। अगला क्वेश्चन हम दिखाने जा रहे हैं आपको स्क्रीन पे। नेत्र की वह क्षमता जिससे वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित करके निकट दूरस्थ वस्तुओं को फोकसित कर लेता है, उसको हम नेत्र लेंस की समंजन क्षमता कहते हैं। अगले क्वेश्चन पे आओ, देखते हैं आप कर पाओगे कि नहीं। इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा, ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है कि क्या होगा। प्लीज जल्दी से आंसर करना, जल्दी से। ने, रेटिना में विद्यमान कोशिकाएं रंगों के प्रति संवेदनशील होती हैं। अभी अभी बताया है, देखते हैं कौन बता पाएगा इसका आंसर। अभी तक किसी का नहीं आया है। अभय शुक्ला, नौशमान अली, ये लोग अभी पुराने वाले क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, और साहिल गुप्ता। जल्दी से बताना इसका क्या होगा। सबसे अभी तक किसी का तेज आंसर नहीं आया, देखते हैं कौन सबसे तेज कर पाएगा। हाँ, एक बच्चे का आया है और उसने गलत दिया है अभी तक, राज गुप्ता ने गलत दिया है। हाँ वेरी गुड, सबसे पहले और सबसे तेज जो आंसर आया है वो दिया है योगेश, और नंदनी नंदनी धीमान आपका गलत है, प्रकाश पांडे, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा शंक्वाकार कोशिकाएं। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता कि रेटिना में विद्यमान जो हमारी दंडाकार कोशिकाएं वो प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती हैं, ठीक। अगले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, अब कौन सबसे तेज देगा। अगला क्वेश्चन, इस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। कौन सा ऐसा दोष होता है जिसको दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं? कौन सा ऐसा लेंस होता है जिसको दूर करने के लिए हम लोग अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं? बताओ भाई, कौन सा ऐसा दोष है जिसको दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता हो? जल्दी से प्लीज। वेरी गुड, हाँ इसको वेरी गुड, सबसे तेज आंसर है आ, विवेकानंद तिवारी जी का, और रितु का आंसर गलत है। रितु दूर आंसर कैसे होगा बेटा, ध्यान से पढ़ाई करो। निकट दृष्टि दोष, निकट दोष को दूर करने के लिए निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। बड़ा है तो बड़ा, दूर मतलब उत्तल, निकट मतलब अवतल। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये क्वेश्चन आ गया, कार्निया के पीछे रंगीन और अपारदर्शी झिल्ली पर्दे को क्या कहते हैं? इसका आंसर देखते हैं कौन आंसर दे पाएगा। कार्निया के पीछे रंगीन तथा अपारदर्शी अपारदर्शी झिल्ली के पर्दे को क्या कहा जाता है? जल्दी बताओ बच्चे। कार्निया के पीछे रंगीन यानी कि रंगहीन, रंगीन यानी कलरफुल, अपारदर्शी मतलब एक पार से आ, दूसरी पार जो है ना जा पाए, अपारदर्शी झिल्ली के पर्दे को हम क्या कहते हैं? वेरी गुड, एक बच्चा बोल रहा है कोरोइड कहते हैं। अरे भैया यहां पे पूछा गया है कार्निया, तुमको अपनी आंख नहीं दिखाई दे रही है बालक, जरा ध्यान से देखो, ये है तुम्हारी टेढ़ी मेढ़ी आंख है ना, और ये है आगे तुम्हारा कार्निया, इसके पीछे लेंस है, यहाँ पे एक पर्दा होता है जिसको हम आयरिस कहते हैं। बना देने, इसको हटा देने तुम लोग डर जाओगे, है ना। इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम आयरिस कहते हैं। आयरिस, आयरिस ही आंखों के कलर को बताता है कि आपकी आंख काली है, इसका मतलब आपकी आयरिस काली है। आपकी आंखें हरी हरी हैं, आपकी आयरिस हरी हरी है, ठीक है, समझ गए? आयरिस पे डिपेंड करता है। अब इसके बाद है प्रिज्म से निकलने पर इस रंग का विचलन सबसे अधिक और किस रंग का विचलन सबसे कम होता है। आपको ऐसे आंसर करना है, दोनों आंसर लिखने हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन लिख पाता है, दोनों लिखने हैं। जो क्रम हो, जैसे यहाँ बैंगनी लाल या जो भी पीला हरा लिखना है, क्रम से आंसर दोनों लिख दो, कॉमा लगा के प्लीज। हेलो हर्षित, हम क्लास के बाद ही बात कर पाएंगे आपसे। यूट्यूब पे आ, इसको अनइंस्टॉल करके ही कर पाओ तो कर दो, और कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि ऐप चल रहा है, बाकी और कोई इसमें समस्या नहीं है ना। तो प्रिज्म से निकलने पर किस रंग का विचलन जो पूछा गया है सबसे अधिक होता है। अभी अभी आपने पढ़ा था कि मान लीजिए आपके पास यहाँ पे प्रिज्म है, ऐसे गया तो ये लाल रंग है और ये बैंगनी रंग है। लाल रंग का विचलन सबसे कम और बैंगनी रंग का विचलन सबसे ज्यादा होता है। तो सबसे तेज आंसर किसका आया है? बैंगनी लाल, है ना। सबसे अधिक किसका होता है? बैंगनी रंग का सबसे ज्यादा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, तेज आंसर आया है कृष्ण चौहान जी का और सौरभ जी का, सौरभ, और लाल रंग का सबसे कम होता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, मजा आ रही है सारे बच्चों को। अगले क्वेश्चन पर आओ। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? अभी हमने बताया था निकटतम दूरी, निकट बिंदु। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? ये क्वेश्चन कई बार पेपर में आया है।
वेरी गुड, प्लीज जल्दी से आंसर। सबसे तेज आंसर रितु तिवारी, उसके बाद विमलेश कुमार, उसके बाद साहिल GYANODAY का बच्चा और मिस्टर यश और बलराम मिश्रा, कीर्ति सिंह और एक बच्चा। मैं सभी से ये बात बोल के जाता हूं कि वीडियो अगर आप लाइव देख रहे हो तो जब वीडियो एंड हो जाएगा तो वीडियो पे कमेंट करने का ऑप्शन आएगा। प्लीज और प्लीज ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके जाना आप लोग, मुझे आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर है। आपको कुछ समझ में ना आए आप एक चीज लिख के जाना, गुरुजी है तो संभव है, या फिर लिख के जाना GYANODAY ke guru ji, बस इतना लिख के चले जाना, मेरा दिल खुश हो जाएगा। ठीक है, बाकी इमोजी इमोजी बना देना जो बनाना है। दृष्टि दोष को वाले व्यक्ति को उत्तल लेंस वाले चश्मे का प्रयोग करना चाहिए। अगर किसी भी व्यक्ति को उत्तल लेंस चश्मे में लगा है तो कौन सा दोष है, बता दो जल्दी से आंसर। अभी तक किसी का आंसर नहीं आया है इसका। सर जी हमारे मोहल्ले में लड़ाई हो रही है, कोई बात नहीं, तुम पढ़ाई करो, उधर लड़ाई चलने दो। जल्दी से प्लीज, कौन से दोष वाले को देखते हैं किसका आंसर सबसे तेज आएगा। अभी किसी का आंसर नहीं आया है। कौन से दोष वाले व्यक्ति को उत्तल लेंस वाले चश्मे का प्रयोग करना चाहिए? अभी बहुत मस्त मस्त क्वेश्चन है, अभी तो बहुत मजा आएगा। हाँ, दूरदृष्टि दोष, लक्ष्य प्रताप सिंह सबसे तेज आंसर आया है और अंतिमा पटेल का आंसर सबसे तेज आया है और कुछ बच्चों ने गलत दिया है इसका आंसर। तो इसका है उत्तल लेंस बोला गया है तो दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को चश्मे में उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। अगला प्रश्न क्या है? मानव आंख में प्रतिबिंब कहां पर बनता है? जल्दी से बताएं कि मानव आंख में प्रतिबिंब कहां पर बनता है? दृढ़पटल पर, रेटिना पर, वैसे दोनों एक ही बातें होती हैं, कोरोइड में, दृढ़पटल मतलब सॉरी दृष्टिपटल, नॉट दृढ़पटल, ठीक है। तो कहां पर होता है जल्दी से बताओ मुझे प्लीज, जल्दी से आंसर चाहिए मुझे सारे बच्चों का। क्या होगा? मानव आंख में प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है और कैसा बनता है? उल्टा बनता है। चलिए आगे चलते हैं। अभिसारी लेंस कौन सा होता है? उत्तल होता है या अवतल होता है? कौन सा लेंस अभिसारी होता है? जल्दी से बताना कि कौन सा लेंस अभिसारी होता है, उत्तल होता है या अवतल होता है? प्लीज आंसर दें जल्दी से। हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो उत्तल होता है और सबसे तेज आंसर आया सचिन सिंह का।
अभिसारी लेंस यानी कि उत्तल लेंस होता है, और ये सचिन सिंह का आंसर आया सबसे तेज। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? पिछले चैप्टर में आपने पढ़ रखा है कि लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है। लेंस की क्षमता का मात्रक आपसे पूछा गया है, जल्दी बताइए प्लीज। तो लेंस की क्षमता का मात्रक जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर चाहिए मेरे को, अभी तक किसी का आंसर नहीं आया, सबसे तेज आंसर आ चुका है मेरे पास। स्टडी बाई कोई बच्चा करके है ऐसे, और प्रियम पटेल, देवेंदर और shivam dwivedi नाम का कोई बच्चा भी है क्या? संजना चौहान, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ये वो बच्चे हैं ना जो डेली आते हैं। तो ये है डायोप्टर, लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर है। अब उसके बाद हमारे पास है कुछ सत्य और असत्य वाले हमारे क्वेश्चन। यहां पे एक ऐसा क्वेश्चन है जो अभी तक आपने पढ़ा नहीं, अभी तक आपने देखा नहीं, इसका आंसर आपको बताना है कि मानव आंख अवरक्त प्रकाश को देख सकती है कि नहीं देख सकती। इन्होंने कहा अवरक्त प्रकाश को नहीं देख सकती। अवरक्त प्रकाश क्या होता है? अवरक्त प्रकाश क्या होता है? ये आपके सिलेबस के बाहर है, अवरक्त प्रकाश आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए क्वेश्चन पूछा गया है कई बार। मानव नेत्र केवल और केवल दृश्य प्रकाश को देख सकती है, और दृश्य प्रकाश का मतलब कि उसकी तरंगदैर्ध्य होनी चाहिए उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से लेकर अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम तक, तो दृश्य प्रकाश को नहीं देख सकती। ठीक है, मधुम और पराबैंगनी प्रकाश होता है, मधुमक्खी पराबैंगनी प्रकाश को देख सकती है। आगे चल के आप बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे। अगला क्वेश्चन है कि दूरदृष्टि दोष वाले, ओ एक मिनट एक मिनट, तो ये क्या है? सत्य है। अब मैं ऐसे टिक करूंगा और निशान लगाऊंगा। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती। बताइए जल्दी से, सत्य होगा कि असत्य होगा? क्या होगा इसका आंसर? दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती है। अगर कोई व्यक्ति है जिसको दूरदृष्टि दोष है तो उसको दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती। सही है कि गलत? हाँ, ये बात तो एकदम गलत है, यानी कि यह है असत्य, क्योंकि उसको दूर की वस्तु तो दिखाई देती है लेकिन उसको पास की वस्तु दिखाई नहीं देती है। अगला क्वेश्चन क्या है? दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। सभी लोग शेयर करते रहें प्लीज और प्लीज।
सभी लोग कमेंट करते रहे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाँ, तो दूरदृष्टि दोष वाले को उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए, ये बात हमारी एकदम सत्य है। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य की आंख में प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। कहां पर बनता है मनुष्य की आंख में प्रतिबिंब? मनुष्य की आंख में प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। बिल्कुल सही बात है, रेटिना पर बनता है और उल्टा बनता है। अगला क्वेश्चन है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। नहीं, क्या होता है? डायोप्टर होता है, है ना। क्या होता है बच्चे? डायोप्टर होता है। यार तुम लोग कम से कम वीडियो को लाइक तो कर दो बच्चे। आगे चलते हैं। वृद्धावस्था में नेत्र की समंजन क्षमता बढ़ जाती है। इसका आंसर मुझे प्लीज बताइए क्या होगा? इसका आंसर आपको बताना है कि क्या होगा वृद्धावस्था में नेत्र की समझ। तो वृद्धावस्था में नेत्र लेंस की समंजन क्षमता बढ़ जाती है, बिल्कुल गलत बात है। समंजन क्षमता बढ़ेगी नहीं, हमेशा घट जाएगी और आंखों में एक दोष हो जाएगा जिसको जरा दृष्टि दोष कहते हैं। निकट दृष्टि को उचित क्षमता वाले उत्तल लेंस के द्वारा संशोधित किया जाता है। अगर किसी को निकट दृष्टि दोष हो गया है तो क्या उसको उत्तल लेंस का चश्मा पहनाएंगे? Very good, very good Bhaskar, very good Devika, very good Rishabh, Shailesh, Suraj, Devesh, Satyam, Virendra, Vivek, Krishna, Anshul, Naushman, Najeem, very good, बहुत बढ़िया। क्या होगा? निकट दृष्टि दोष वाले को हम लोग अवतल लगाते हैं, यानी कि ये गलत है, असत्य होगा। अगला देखो, अगला क्वेश्चन हमारे पास है, इंद्रधनुष धनुष सदैव सूर्य के विपरीत बनता है क्या? अगर मान लीजिए जैसे ये इंद्रधनुष है ऐसे, तो क्या सूर्य इधर होगा? ये तो इसके सामने हो गया ना, इधर होगा क्या? जल्दी बताओ। यस, जिधर इंद्रधनुष होता है सूर्य हमेशा उसके विपरीत होगा, तभी तो प्रकाश पड़ेगा सामने से, ठीक है। तो ये क्या होगा? ये बच्चे सत्य है। अगला क्वेश्चन है कि जरा दूरदर्शिता दोष द्विफोकसी लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है। क्या इसमें द्विफोकसी लेंस लगाते हैं क्या?
है ना। द्विफोकसी लेंस लगाते हैं, ये तो क्वेश्चन नाइन्थ में पढ़ा यार आप लोगों ने। जरा दूरदर्शिता में द्विफोकसी लेंस लगाते हैं, क्या करते हैं? गांधी जी को चश्मा पहनाते हैं और चश्मा पहनाने के बाद हम बोलते हैं गांधी जी नीचे उत्तल लगा लो, उत्तल लगा के ऊपर अवतल लगा लो, है ना, ऊपर अवतल लगा लो, क्योंकि अवतल लेंस क्या करता है? दूर की वस्तुओं को दिखाता है, है ना, और उत्तल लेंस पास की वस्तुओं को दिखाता है। पास की वस्तु को दिखाने का मतलब उसको दूरदर्शी दोष है, है ना। तो ये करेक्ट है, यानी ये हमारा सही है। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है क्या? ये बताओ भाई। देखो एक चीज आप नोट कर लो, फोकस दूरी अगर आपसे उत्तल की पूछी जाए, चाहे वो लेंस हो चाहे दर्पण, तो वो धनात्मक होती है, यानी प्लस पॉजिटिव। उत्तल अवतल की पूछी जाए, अगर अवतल की पूछी जाए तो ऋणात्मक यानी कि निगेटिव। तो उत्तल की पूछी गई है और इधर ऋणात्मक लिखी है, तो क्या होगा? असत्य होगा कि नहीं बच्चों? यस, चालू यादव, अभिषेक, दिशा, पूनम, आयुष, लक्ष्य। अगला क्वेश्चन, ऋणात्मक आवर्धन वाले वास्तविक प्रतिबिंब के लिए होता है। ऋणात्मक आवर्धन, आवर्धन क्या होता है? एम बराबर, याद कर लो, एम मतलब आवर्धन। अगर ये आवर्धन प्लस में है और हो सकता है आवर्धन माइनस में है, प्लस में है तो आभासी के लिए होगा, आभासी प्रतिबिंब, और अगर माइनस में है तो वास्तविक प्रतिबिंब। बस इतना आपको याद रखना है। यहां क्या बोला गया? ऋणात्मक आवर्धन वास्तविक के लिए होता है। क्या होगा बताओ, सही कि गलत? भाई हम आपको ट्रिक भी दे रहे हैं जिससे आप कभी जिंदगी में भूलोगे नहीं, है ना। तो ऋणात्मक आवर्धन वास्तविक के लिए होता है, बिल्कुल सही बात है, ये हमारा क्या है? सत्य। ओके चले बच्चों, फाइनली हम लोग तीन हजार लोग अभी हैं। अब हमारे पास कुछ और भी क्वेश्चन है। हाँ ये क्वेश्चन आया अब हमारे पास। वो जो क्वेश्चन थे वो न्यूमेरिकल थे। न्यूमेरिकल हम किसी अगले सेशन में कराएंगे, जब हम न्यूमेरिकल की सीरीज लेके आएंगे तो उसमें करा देंगे, ठीक। ये क्वेश्चन का आंसर दो, तारों का टिमटिमाना, तारों के टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तारों का टिमटिमाना किस सिद्धांत पर आधारित है? अपवर्तन पर, प्रकीर्णन पर, वर्ण विक्षेपण पर, या इनमें से कोई नहीं? क्या कहते हो आप लोग, किस पे आधारित है? तारों का टिमटिमाना किस सिद्धांत पर आधारित है?
आप मुझे बता दो, तारों का टिमटिमाना किस सिद्धांत पर आधारित है? चलिए बहुत बढ़िया, तो ये है हमारे पास अपवर्तन के सिद्धांत पर। और ये कौन सा अपवर्तन होता है? वायुमंडलीय अपवर्तन। अब हम आपको बताते हैं कि तारे आखिर क्यों टिमटिमाते हैं, है ना। ये जरा ध्यान से समझना, बहुत प्यार के साथ समझना। आपको पता है तारे बहुत ऊपर हैं, थोड़ा ध्यान से समझो, तारे बहुत ऊपर हैं और ग्रह थोड़ा नीचे होते हैं। ध्यान से समझिए। अब मान लीजिए कि ये यहाँ पे तारा है, एक तारा एक करके कोई गाना है ना ऐसे, अरे यार तारा भी नहीं बना पा रहे हो। मान लीजिए ये तारा है, ठीक, और ई है हमारा छुटकू बच्चा, ठीक है, ये हमारे क्या है, छुटकू बच्चा। ऐसे करके अभी हम चित्र बना के आपको दिखाएंगे बच्चे बहुत अच्छे से। ये हमारा छुटकू बच्चा है, ठीक। अब क्या हुआ कि जो ये हमारा छुटकू बच्चा है, अब आपको पता है कि ऊपर जो है ना माहौल गर्म है, नीचे माहौल ठंडा होता है, ठीक। ऊपर गर्म माहौल है, नीचे ठंडा माहौल है, तो ध्यान से समझना। तो ऊपर गर्म परतें हैं, नीचे ठंडी परतें होती हैं। आपको पता है कि वायुमंडल में बहुत सारी परतें होती हैं, आपने एसएसटी में पढ़ रखा है, समताप मंडल, क्षोभ मंडल, ये सब आपने पढ़ रखे होंगे। तो ऊपर की परतें थोड़ा गर्म होती है, नीचे की परतें थोड़ा ठंडी होती हैं। और अगर ऊपर गर्म है और नीचे ठंडा है, पहले कॉन्सेप्ट समझो, तो ऊपर वाली गर्म चीजें जो होती हैं वो हमेशा विरल होती हैं, हमेशा विरल। विरल क्यों? क्योंकि गर्म चीजें में हमारे कण दूर दूर होते हैं और ठंडी चीजें जो होती हैं वो थोड़ा सघन होती हैं। अब बताओ, अगर प्रकाश की किरण, मान लीजिए ये एक परत है, प्रकाश की किरण अगर गर्म यानी विरल से सघन में आ रही तो झुकेगी कि नहीं झुकेगी? ये झुकेगी कि नहीं? इसका मतलब प्रकाश जो इसको ऐसे जाना चाहिए था, अभी प्रकाश ऐसे नहीं जाएगा, ये प्रकाश कुछ ऐसे जाएगा, झुकते झुकते इसकी आंखों में ऐसे पहुंचा। अब क्या हुआ, ये बच्चा सोच रहा है कि भैया ये प्रकाश तो ऐसे आ रहा है, ये ये सीधा देखेगा, अच्छा ये देखो ऐसे आ रहा है, तो ये क्या करेगा, ये तो सीधा देखेगा एकदम ऐसे, इसको लगेगा कि ये तारा यहां है। समझ गए? अभी क्लियर हो गया। ये जो तारा इसको यहां दिखाई दे रहा है, ये इसकी आभासी तारा है, यानी इसको ऐसा लग रहा है कि यहां पे है, और वास्तविक वाला तारा कहाँ है, यहां है। तो अब आप बता दोगे कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं? क्योंकि वायुमंडल से आने वाला प्रकाश जब कई परतों से गुजरता है तो वो नीचे झुकता है, और ऊपर की परतें विरल होती हैं, नीचे की परतें सघन होती हैं, तो प्रकाश झुकने लगता है। और जब झुकता है तो ये इस तरीके से जहां पे आता है, फिर इसको सीधे देखता है ये बच्चा तो लगता है अच्छा ये आभासी है। समझ गए? इसलिए तारे हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं और ये कुछ ज्यादा ऊंचे भी दिखाई देते हैं, दोनों तरीके हैं। आ गई मेरी बात समझे? तो टिमटिमाते हुए दिखाई देने का एक और हम कारण बताते हैं।
ये थोड़ा ऊपर होते हैं और इनसे आने वाला जो प्रकाश है कई परतों से गुजरता है और ये बिंदु स्रोत, हम मान ले कि ये तारे जो होते हैं ना वो क्या है, एक बिंदु कोई स्रोत है, एक कोई बल्ब है जो बहुत ऊंचे लगा है। अब कोई एक बल्ब अगर बहुत ऊंचे लगा तो आपको टिमटिमाता हुआ ही दिखाई देगा, क्योंकि वो प्रकाश कई बार अपवर्तित होकर आएगा आपकी आंखों पे। समझ गए? इसलिए तारे हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। ग्रह हमें क्यों टिमटिमाते हुए नहीं दिखाई देते? क्योंकि ग्रह जो होते हैं वो तारों की तुलना में थोड़ा नीचे होते हैं और वो बहुत बड़े होते हैं, जिसके कारण हम उन्हें एक बिंदु नहीं मान सकते, हम उन्हें बहुत सारे बिंदुओं का समूह मानेंगे। फिर उनसे जो प्रकाश आएगा ना, वो प्रकाश जो है आ, उसका जो एवरेज, यानी कि हम कहें कि अभी मैं लिखा हुआ दिखा दूंगा, एवरेज यानी कि औसत, जो उसका औसत अपवर्तन होता है वो शून्य हो जाता है, जिसके कारण तारे ग्रह हमें टिमटिमाते हुए नहीं दिखाई देते, जबकि तारे हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते। समझ गए? बस इतना कारण है कि ग्रहों से आने वाला प्रकाश हमारी आंखों तक जब पहुंचता है तो वो उसका औसत अपवर्तन जीरो होता है, यानी कि वो झुकता तो है लेकिन कई बार झुकने की वजह से और आ, कई अलग अलग प्रकाश बिंदु स्रोत होते हैं तो उनका औसत अपवर्तन जीरो हो जाता है। बस इतनी सी बात है। चलिए भाई आगे चलते हैं। ये वायुमंडल अपवर्तन है। वायुमंडल अपवर्तन की तीन घटनाएं आपके सिलेबस में हैं। पहली, तारों का टिमटिमाना। हमने बता दिया तारे क्यों टिमटिमाते हैं, क्योंकि ये बहुत ऊपर होते हैं, प्रकाश जब नीचे आता है तो अपवर्तित होता है कई बार और हमारी आंखों तक पहुंचता है, तो इसलिए वो हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। तारे हमें ऊपर भी इसीलिए दिखाई देते हैं क्योंकि भाई वो बहुत ऊपर होते हैं, और अभी चित्र बना के हमने दिखा दिया कि क्यों ऊपर होते हैं, और ऊपर होने का मुझे लगता है कि भैया ये बहुत ऊपर है, लेकिन वो थोड़ा नीचे ही होते हैं, ऊंचाई पर दिखाई देते हैं। अग्रिम सूर्योदय और विलंबित सूर्योदय क्या होता है? जब सूर्योदय होता है तो सूर्योदय होने, जैसे मान लीजिए अभी सूर्योदय हो रहा है, उसके दो मिनट पहले ही आपको पता चल जाएगा कि सूर्योदय हो चुका है, ठीक, और लेकिन सूर्य आपको बाद में दिखेगा। ऐसा क्यों होता है समझिए। ये देखो, ध्यान से देखो, ये हमारे पास क्या है, वायु पृथ्वी है। ये पृथ्वी का क्या है, वायुमंडल है। वायुमंडल, अब मान लीजिए ऐसे खड़ा है हम लोग पृथ्वी पे ऐसे, तो आंखों के सामने जो लाइन है जिसको हम क्षितिज बोलते हैं, ठीक, सूर्य अभी यहाँ पे है। अभी क्या हुआ कि सूर्य यहाँ पर है, लेकिन आप जो नीचे की जो परतें हैं जो कि यहाँ सघन है, सूर्य ऊपर आ रहा है मतलब हमारे पास आ रहा है, तो सघन से विर, सॉरी विरल से सघन जा रहा है, जिसकी वजह से जो प्रकाश है ना, हम यहाँ तक जब आता है तो कई बार ये अपवर्तित हो जाता है। फिर हमें लगता है कि भैया ये देखो यहाँ पे सूर्य हमारा ऊपर है। सेम कंडीशन तारे वाली ही है इधर, कि जब जब नीचे से ऊपर आ रहा है मतलब पास में आ रहा है सूर्य हमारे, और जब वो पास में आ रहा है इसका मतलब है कि विरल से सघन में जा रहा है, और फिर ये हमें दिखाई देता है कि भैया ये हमारे जो है सामने सूर्य है, पहले ही दिखाई दे जाता है। दो मिनट पहुंचेगा ये वहां पर, लेकिन पहुंचेगा बाद में, हमें पहले दिखाई दे जाएगा। सेम काम जब ये रात में डूबता है तब भी होता है, मतलब शाम को डूबता है तब भी होता है। ये कहानी है।
मैंने आपको अपने वर्ड्स में समझा दिया, ठीक। चले अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? ये प्रकीर्णन से, अभी जैसे आपने देखा होगा कि चंद्रयान जो हमारा तीन है, चंद्रयान तीन, वो चंद्रमा पर लैंड कर चुका है। अब वहां पर अगर कोई इंसान जाता तो वहां पर खड़े होकर देखता तो उसको सब काला दिखाई देता। क्यों? क्योंकि वहां पर वायुमंडल नहीं है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। आपने एक चीज और भी सुनी होगी कि जो आ, इसरो के द्वारा जो चंद्रयान का रोवर भेजा गया है, रोवर प्रज्ञान, जो चंद्रमा की सतह पर चलेगा, तो उसके जो पहिए हैं उनमें निशान है। किसका निशान है? अशोक चिन्ह है। तो वो अगर सोचो वहां पे जो भी चीजें हैं उनमें वो निशान कैसे सालों तक कैसे बना रहेगा, क्योंकि वहां वायुमंडल नहीं है तो हवा तो चलती नहीं, इसलिए एक बार निशान बन गया तो समझो बन गया, समझ गए। वहां चंद्रमा में अगर आप ऐसे उछल जाओ तो आप उछले ही रहोगे, नीचे नहीं आओगे। तो अगर हम चंद्रमा पे ऊपर जाएं तो हमें काला दिखाई देता है क्योंकि उधर वायुमंडल नहीं है। चंद्रमा की सतह से काला दिखाई देता है क्योंकि वहां वायुमंडल नहीं है, यानी वहां प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता। समझ गए? क्लियर हो गया इतनी बात? चले बच्चे? हाँ, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, कुछ बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया। तो अब हम समझते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन क्या होता है। समझते हैं, पहले इसको इधर ही समझते हैं, जरा ध्यान से सुनो, यहाँ पे आंसर करना। देखो अब मान लीजिए कि हमारे आसपास बहुत सारी धूल मिट्टी सारी है, ठीक, और ये धूल मिट्टी जब प्रकाश आता है तो ये धूल मिट्टी के कणों से टकराता है। मान लीजिए ये सूर्य भगवान है ऐसे, और यहाँ पे क्या है, सब धूल मिट्टी कण है, और यहाँ पे छुटकू है, मुंह फुलाए खड़े हैं। अब ये सूर्य का प्रकाश ऐसे आ रहा है इनकी आंखों तक, है ना। होगा क्या कि जब ये धूल मिट्टी से टकराएगा तो ये फैल जाएगा, जैसे कंचे खेलते हो ना, ऐसे ऐसे फैल जाते कंचे, बस ये वैसे फैल जाएगा, क्योंकि हमें पता है हमारी ऑडियंस जो है ना वो गांव की भी है, तो वो कंचे तो जानती होगी। तो ये फैल जाता है प्रकाश। अब ये प्रकाश जब फैल जाता है, इसका अर्थ क्या हुआ कि धूल मिट्टी के कणों के द्वारा फैल गया, और जब प्रकाश धूल मिट्टी के कणों के द्वारा फैल जाता है तो इसी घटना को हम प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। कोई बहुत बड़ी बला नहीं है। प्रकीर्णन मतलब फैलना। कौन फैलाता है? धूल मिट्टी के कण फैलाते हैं। तो आपसे क्या बोला गया, जब प्रकाश किसी एक ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल मिट्टी के कण होते हैं, तो इन कणों के द्वारा प्रकाश का कुछ भाग सभी दिशाओं में फैल जाता है, और इसको हम प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। लाल रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, अभी मैंने बताया ही था, क्योंकि वो सबसे कम झुकता है, है ना।
और बैंगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है क्योंकि वो ज्यादा झुकता है। ठीक है, क्लियर बेटा? आगे चले हम लोग, चलिए आगे चलते हैं। अब ये क्वेश्चन जरा ना इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसकी कुछ घटनाएं होती हैं प्रकाश की। ये जरा आंसर बता दो प्लीज मुझे, इसका अगर आपने बता दिया तो मैं जान जाऊंगा आप पढ़ाई कर रहे हो ढंग से। देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। इसका आंसर बता दो मुझे। जिस कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश के प्रकीर्णन, आ, किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों के प्रकाश प्रकीर्णन को कहा जाता है। निलंबित विलयन जानते हो क्या होता है? जिसमें कण थोड़ा बड़े बड़े हो, थोड़ा बड़े बड़े कण हो। जैसे हम आपको बताएं, थोड़ी सी मिट्टी ले लो और इसको पानी में घोल दो, तो जो विलयन तैयार होगा उसको हम निलंबित विलयन कहेंगे। और थोड़ा सा आप कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ले लो जिसमें पूरी तरीके से कोल्ड ड्रिंक पानी के साथ पूरा घुली हुई है, उसको हम बोलेंगे कौन सा विलयन? कोलाइडी विलयन। समझ गया? दूध क्या है? कोलाइडी विलयन है। निलंबित कणों से कौन सा होगा इसमें आंसर? हाँ वेरी गुड, इसे हम टिंडल प्रभाव कहते हैं और ये नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा है। तो क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है कि टिंडल प्रभाव क्या होता है, तो इसकी परिभाषा ही है देखो कि किसी कोलाइडी विलयन में निलंबित कणों से प्रकाश प्रकीर्णन को कहा जाता है क्या? निलंबित कणों से प्रकाश प्रकीर्णन को क्या कहा जाता है? टिंडल प्रभाव कहा जाता है। ये हो गई परिभाषा। आपने देखा होगा कि आ, आपका जैसे घर है, कहीं से छोटा सा रूम में जब छेद होता है और मतलब रूम में दीवार में कहीं छेद है, तो सूर्य का जब प्रकाश उसके अंदर जाता है तो एक पथ बन जाता है। भैया वो देखो प्रकाश आ रहा है घर के अंदर, इसको भी टिंडल प्रभाव कहते हैं। ठीक, मुझे पता है आप अभी बोर हो रहे होंगे, आपकी आंखें, आप बहुत थक गए होंगे, आपकी संख्या बता रही है, लेकिन हिल के नहीं जाना है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास टिंडल प्रभाव। देखो टिंडल प्रभाव प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। कोलाइडी विलयन में उपस्थित कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन होने की घटना टिंडल प्रभाव कहलाती है। छोटे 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 निलंबित कणों के द्वारा भी प्रकीर्णन हो सकता है। एग्जाम्पल, घने जंगल से अगर अंदर कोई प्रकाश गुजरता है, घने जंगल जानते हो, देखा आपने कभी घना जंगल? देखो मैं आपको दिखाता हूँ, दिखा दूं? आप बोलो तो दिखा दूं, आप बोलो तो मैं दिखा दूंगा आपको। बस एक सेकंड रुकना बच्चे, रुको, मैं आपको दिखाता हूं अभी, मैं आपको दिखाता हूं अभी टिंडल इफेक्ट। देखो अभी मैं आपको दिखाता हूं कि टिंडल इफेक्ट क्या होता है।
अरे भाई ये प्रोग्रामिंग चलने लगती है, इसमें क्या करता हूँ मैं, खोलता तो हूँ नहीं मैं, है ना। अब देखो जरा पिक्चर्स देखो, मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ। इस पिक्चर को देखो, इस पिक्चर को देखो, दिखाई दे रहा है ये क्या है? टिंडल इफेक्ट है, है ना। ये पिक्चर को देखो, ये क्या है? टिंडल इफेक्ट है, है ना। इस पिक्चर को देखो, ये क्या है? टिंडल इफेक्ट है। प्रकाश जो है ना घने जंगल में कैसे फैल रहा है। ओके, चलिए आगे चलते हैं। तो ये टिंडल इफेक्ट हमने आपको दिखा दिया, ठीक है। चले भाई आगे चलते हैं बच्चों। अब है स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों होता है? इसका भी कारण क्या है? इसका भी कारण क्या है बच्चे? प्रकाश का प्रकीर्णन। होता क्या है कि वायुमंडल में धूल के कण होते हैं और धूल के कणों के द्वारा जब प्रकाश टकराता है उससे तो टकरा के वह फैल जाता है और ये घटना कहलाती है प्रकाश का प्रकीर्णन। और जो हमारी लाल रंग होता है उसकी तरंगदैर्ध्य आपको पता है कि सबसे ज्यादा होती है, और कितना ज्यादा होती है? काफी ज्यादा होती है, ठीक। और अगर हम गुने की बात करें तो लगभग एक दशमलव छह गुना। लेकिन अगर हम अपवर्तनांक की बात करें, देखो यहाँ लिखा हुआ है कि नीले व बैंगनी रंग का प्रकीर्णन, ये प्रकीर्णन की बात करी गई है, हम तरंग दैर्ध्य की नहीं कर रहे हैं। नीले व प्रका-, बैंगनी रंग का प्रकीर्णन लाल रंग की तुलना में सोलह गुना ज्यादा होता है। कितना ज्यादा होता है? सोलह गुना ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है, ठीक। ये वही चीज है कि चंद्रमा के तल से आकाश काला दिखाई देता है। अब आखिरी हमारे पास एक टॉपिक है कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आकाश का रंग लाल दिखाई देता है, इसका कारण भी प्रकाश का प्रकीर्णन है। और खतरे के सिग्नल लाल होते हैं, इसका भी कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है, क्योंकि खतरे के सिग्नल इसलिए लाल बनाए जाते हैं, जैसे आपने देखा होगा आ, कुछ हमारी लाली मैया होती हैं, लाली मैया का मतलब समझते हो, जैसे कहीं बाहर मार्केट में चले गए और लाल लाल साड़ी पहन के चली आ रही है लाली मैया, तो वो क्या है, मतलब अट्रैक्शन उन्हीं के ऊपर जाता है डायरेक्ट, आपकी नज़र सीधे उनके ऊपर जाएगी, समझ गए। लाल लाल लगा लिया, तुम समझदार हो, सीधे उन्हीं के ऊपर अट्रैक्शन जाता है। क्यों? क्योंकि भैया लाल रंग एक ऐसा रंग होता है जिसका जो प्रकीर्णन होता है वो सबसे कम होता है, वो वायुमंडल में फैलता नहीं है, वो सीधे तुम्हारी आंखों में जाता है। इसी के कारण खतरे के सिग्नल भी लाल बनाए जाते हैं, वो भी खतरा, ये भी खतरा, समझ गए। तो ये हो गया हमारा खतरे का सिग्नल लाल होता है, राइट। तो मुझे लगता है कि आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। Thank you so much for this amazing session. Amazing session इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि इसको अमेजिंग आपने बनाया है पूरे दो घंटे, पूरे दो घंटे तक ये सेशन अमेजिंग रहा है और मैं अभी तक पढ़ा चुका हूं एक घंटे पचास मिनट। ग्रेट, मजा आ गया भाई।
तो वीडियो कैसा लगा है या आप मुझे कमेंट में कमेंट में बताओगे। जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता के जाता हूँ कि अगर आप इससे और बेहतर कुछ चाहते हो, आपको लगता है कि नहीं मुझे नोट्स भी चाहिए, है ना, तो आप हमारे ऐप पे आ सकते हो, एटलीस्ट ऐप को जाके डाउनलोड कर लो, ठीक है। आपको वहाँ पर प्रैक्टिस पेपर्स मिलेंगे, ठीक है, आपको प्रैक्टिस पेपर मिलेंगे पेपर के टाइम में। फिर उसके बाद आपको टेस्ट देने का मौका मिलेगा, हर संडे टेस्ट होता है, अभी भी टेस्ट चल रहा था, ठीक है, टेस्ट होता है। फिर उसके बाद आपको सबसे बड़ी चीज़ है कि डाउट्स पूछ लोगे, है ना। फिर उसके बाद और सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको मॉडल पेपर मिलेगा, मॉडल पेपर कराए जाएंगे, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, लाइव क्लास होती है, बच्चों की संख्या लिमिटेड होती है, कम बच्चे होते हैं। आपको जो भी डाउट होता है, मैं एक बच्चे का ना जाने कितनी बार क्लास में नाम लेता हूँ कि फलाने समझ में आया तुमको, तो ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे हमारे ऐप पे। अभी आज की डेट है, आज अगर हम बात करें डेट की तो आज 27 है, 29, 30, 31 रक्षाबंधन ऑफर रहेगा। रक्षाबंधन ऑफर में आपको जो हमारा कोर्स है, मैं आपको बता देता हूँ अभी से तैयारी ताकि आप बना लो। 29, 30 और 31 इन तीन दिनों में जो हमारा रक्षाबंधन ऑफर होगा, है ना, भैया पैसे देंगे ही तुमको, समझ गए, तो रक्षाबंधन के ऑफर से आप जो है खरीद सकते हो कोर्स, ठीक। रक्षाबंधन पर जो ये हमारा कोर्स होगा वो सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा सोलह सौ निन्यानवे में, राइट, सोलह सौ निन्यानवे। ऐसी अपडेट मेरे को आई है कि इन तीन दिनों में 29 अगस्त, 30 अगस्त और 31 अगस्त सोलह सौ निन्यानवे मिलेगा, जिसमें आपको चार सब्जेक्ट मिलेंगे। ये भी ध्यान, ध्यान से सुन लो, हिंदी भी है, इंग्लिश भी है और मैथ भी है, ठीक है। और एक और अपडेट है कि अगर, और हाँ साइंस भी है, अगर आपको अलग अलग कोर्स चाहिए कि भाई मैं नहीं ले सकता, मैं केवल इंग्लिश का लूँगा, मैं केवल हिंदी लूँगा, मैं केवल मैथ्स लूँगा, तो केवल हिंदी नहीं है, बाकी इंग्लिश केवल भी है, मैथ भी केवल है, साइंस भी है, ये लेना है आपको तो ये केवल और केवल फाइव डबल नाइन में मिलेगा। लेकिन आप सोचो कि इतना पैसा तो तीन कोर्स में दे दोगे अलग अलग करके, जितना आपको चार मिल जाएंगे उतने में, और फिर भी आपका पैसा बच ही जाएगा, ठीक। तो आपको अगर चाहिए तो आप ले सकते हो। ओके राहुल, चलिए, मुझे नहीं लगता कि आ, आपको कोई दिक्कत होगा। यूपी बोर्ड हो, बिहार हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, किसी भी बोर्ड के आप बच्चे क्यों ना हो, आप इस चैनल से पढ़ाई कर सकते हो। ओके, चलिए आज के लिए फिर इतना ही। Bye, take care, thank you so much. और हाँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आप कुछ पूछना चाहते हो कि यार कोर्स से रिलेटेड जानकारी चाहिए मेरे को, और ठीक है मेरे को पेमेंट करने में दिक्कत है, आप ऐप को जाके डाउनलोड करो जिसका लिंक आपको नीचे दिया गया है, ठीक है। इस नंबर पर कॉल नहीं करोगे आप, ठीक है, आ, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करोगे क्योंकि कॉल लगेगा नहीं।
इस नंबर पे व्हाट्सअप होगा, आपको लिंक चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके आप देख सकते हो। ठीक, अब सोचो कि मैं वो टीचर हूँ जो दो घंटे डेडिकेट होके पढ़ाने के बाद में मैं अपने ऐप के बारे में आपको बता रहा हूँ। मैं स्टार्ट करते ही आपको ऐप के बारे में नहीं बताने लगा, क्योंकि मैं, मेरे पास जो चीज़ें हैं मैं आपको देना चाहता हूँ। मैं पिछले साल मेरे पास ऐप नहीं था, जब रिजल्ट आया तो फलाने ने कहा कि भाई ये बच्चा मेरा टॉपर है, उन्होंने अपना टॉपर बता दिया। लेकिन इस बार मैं गर्व के साथ कह सकूंगा कि भाई he is the, she is the topper of gyanoday ke guru ji YouTube channel and also topper of UP board, Bihar board and also other boards, जो mp board है, अदर बोर्ड है। ठीक है, तो थैंक यू सो मच। बच्चे मेरा नाम पूछ रहे हैं तो मेरा नाम है shivam dwivedi और uh, मैं यूपी लखनऊ का रहने वाला हूँ। मैं यूपी लखनऊ का रहने वाला हूँ और कहाँ रहता हूँ ये मत जानो, ठीक है, बाकी बता देंगे हम कभी ना कभी आप लोगों को। और सारे बच्चे इस वीडियो में प्लीज़ और प्लीज़ कमेंट करके बहुत सारा प्यार दे के जाना। मैं आपके कमेंट का वेट करूँगा, वीडियो एंड होने के बाद कमेंट करके ज़रूर जाना। Okay, thank you so much. जितने भी हमने चैप्टर्स करा दिए हैं प्लेलिस्ट में जाके एक बार आप देख भी सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो। ठीक, thank you so much. App पे हमारी क्लास लाइव होती है, दिव्यांशी मैम की भी क्लास होती है और मेरी भी क्लास होती है। मेरी क्लास छः बजे शाम को होती है और मंडे टू सैटरडे होती है, संडे को शाम को टेस्ट होता है, तो आप टेस्ट दे सकते हो। Okay, thank you, bye, take care, good night. Okay, thank you. App का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।